नमस्कार दोस्तों, मैं विवेक शर्मा आपके अपने YouTube channel Studyghar By Vivek Sir की Current Affair की CLASS में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी क्या है, अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में एक नया दिवस और हमें मिला है जिसका नाम है clean air for blue sky, और जिसका पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस भी मनाया गया वो है 7 सितंबर को मनाया गया है। इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं दोस्तों। Clean air for blue skies का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया आज, आज यानी 7 सितंबर को मनाया गया। कितने सितंबर को दोस्तों? 7 सितंबर 2020 को ये मनाया गया है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। Clean air for blue sky का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 7 सितंबर 2020 को मनाया गया, या ठीक है। उसके बाद आगे चले, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसे, देखिए दोस्तों, किसी को भी दिन को परमिशन लेने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा से परमिशन लेनी पड़ती है मनाने के लिए कि इसको जो, और उसमें देशों का बहुमत पास होना जरूरी होता है। तो देखिए 19 दिसंबर 2019 को ही इसको पास कर दिया था कोरोना काल से पहले, अपने 74वें सत्र, ये भी याद रखना है दोस्तों, 74वें सत्र के दौरान clean air for blue sky का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाने का प्रस्ताव अपनाया गया। क्लियर दोस्तों, पहले क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय महासभा में प्रस्ताव रखा जाता है, फिर उसके ऊपर चर्चा की जाती है और उसके ऊपर वोटिंग होती है, फिर उसको क्या किया जाता है, पारित किया जाता है बहुमत के आधार पर। अगर बहुमत मिल जाता है तो वो पारित हो जाता है और नहीं तो नहीं होता है। क्लियर दोस्तों, जिस प्रकार हमारे लोकसभा राज्यसभा में इस लोकसभा या राज्यसभा के सदस्य किसी बहुमत को पारित करते हैं या किसी विधेयक को पारित करते हैं, उसी प्रकार संयुक्त राष्ट्र महासभा में भी संयुक्त राष्ट्र महासभा के जो सदस्य देश होते हैं वो इसको पारित करते हैं। क्लियर दोस्तों, जिसका भारत भी एक सदस्य देश है लेकिन अस्थायी है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी, देखिए दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी ये की फुल फॉर्म है, ये याद रखना है, यूएनईपी भी याद रखना है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम भी याद रखना है। यानी अन्य संगठनों के साथ मिलकर इसका अनुपालन सुगम बनाएगा, यानी अन्य संगठनों के साथ भी वो इसके सुगम बनाने के लिए वार्तालाप करेगा और इसको सुगम बनाएगा। इसका उद्देश्य दोस्तों क्या है, स्वच्छ वायुमंडल की गुणवत्ता में सुधार करके सभी स्तरों पर सुधार करना है।
जो भी जितने भी स्तर हैं, जैसे जिस तरीके से पॉल्यूशन को हम कर सकते हैं, कम कैसे करना है, वो सारी चीज़ें के ऊपर चर्चा करेगा। तो इसमें हमारे जो महत्वपूर्ण प्रश्न निकले वो ये निकले दोस्तों कि देखिए, ये clean air for blue skies का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 7 सितंबर 2020 को मनाया गया और ये पारित कब हुआ? 19 दिसंबर 2019 को ये पारित किया गया था। और देखिए, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, इसकी full form short form UNEP है और यूएनईपी की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। क्लियर है? और उद्देश्य भी याद रखना कि क्या है इसका, वायुमंडल में जो है वायु की गुणवत्ता में सुधार करना का है। क्लियर दोस्तों, आपको पता है कि वर्तमान में पॉल्यूशन बहुत ज्यादा हो चुका है और वायु का स्तर बहुत ज्यादा गिर चुका है। आगे चलते हैं दोस्तों अगली न्यूज पे। अगला हमारा जो है, देखिए, food and agriculture organisation of the United Nation. Clear है दोस्तों? देखिए ये भी अंतरराष्ट्रीय न्यूज है, ये भी याद रखनी है। और एफ ए ओ इसको क्या कहते हैं, शॉर्ट में कहते हैं। क्लियर है? इसका पैंतीसवां एफ, पैंतीसवां F A O, F A O कहे तो food and agriculture organisation of the United Nation, Asia और प्रांत शांत क्षेत्रीय सम्मेलन, एशिया और प्रशांत क्षेत्रीय सम्मेलन ए पी आर सी आयोजित हुआ। क्लियर दोस्तों? खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ एशिया और प्रशांत क्षेत्रीय सम्मेलन का पैंतीसवां संस्करण, पैंतीसवां यानी थर्टी फाइववां A R A P R C thirty five. Clear दोस्तों? अब दोस्तों देखिए, कोरोना के काल के चलते ये मीटिंगें जो हो रही हैं वो सारी आप फेस टू फेस तो आयोजित हो नहीं रही, तो वर्चुअली हो रही हैं, यानी ऑनलाइन हो रही हैं। ये भूटान की अध्यक्षता में आयोजित हुआ। ये देखो कहाँ, किसकी अध्यक्षता की, अध्यक्षता करने वाला देश भूटान था। भारत का प्रतिनिधित्व केंद्रीय मंत्री परसोत्तम रूपाला ने किया। देखो दोस्तों, ये भी ध्यान रखने वाली बात है, भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? केंद्रीय मंत्री परसोत्तम रूपाला ने। ठीक है, S P R C thirty five COVID nineteen कृषि स्थिति प्राकृतिक जो है ये संप्रदान लिखा है, इसको प्रबंधन कर लेना, प्रबंधन, खाद्य सुरक्षा एवं पोषण जैसी क्षेत्रीय समस्याओं के ऊपर चर्चा इसमें की गई। क्लियर दोस्तों? आगे तो हम पूरी बात करते हैं, इसमें क्या इंपॉर्टेंट है दोस्तों। पैंतीसवां एफ ए ओ एशिया और प्रशांत महासागरीय क्षेत्रीय सम्मेलन, क्लियर दोस्तों, आयोजित हुआ। इसमें याद करने वाला ये थर्टी फाइव कौन सा है नंबर का, थर्टी फाइव। इसकी अध्यक्षता किसने की? भूटान ने। और हमारे देश का प्रतिनिधित्व किसने किया? केंद्रीय मंत्री परसोत्तम रूपाला ने किया। क्लियर है? तो ये इसमें महत्वपूर्ण बिंदु है। और किस किस के ऊपर चर्चा की? कोविड नाइन्टीन, कृषि, प्राकृतिक खाद्य सुरक्षा, पोषण जैसी क्षेत्रीय समस्याओं के ऊपर इसमें चर्चा की गई। क्लियर दोस्तों? आगे चलते हैं।
देखिए बी आई टुगेदर टुमारो। दो, दोस्तों बी आई, आप अगर वोडाफोन या आइडिया अगर यूज करते तो पहले वोडाफोन और आइडिया लिखा होता था, लेकिन आजकल आपके फोन पे आएगा बी आई नेटवर्क। क्लियर दोस्तों, क्या आता है आजकल आपके बी आई नेटवर्क। इसमें क्या किया दोस्तों, टेलीकॉम कम-, telecom company Vodafone Idea B I के रूप में रिबॉन्ड हुई है। क्या हुई है? रिबॉन्ड हुई है। टेलीकॉम कंपनी वोडाफोन आइडिया में भारत में बी आई जैसे, जिसे वी डब्ल्यू ई उच्चारित किया जाए, किया जाएगा के रूप में रिबॉन्ड किया गया है। क्लियर है, उच्चारित किस रूप में किया जाता है? डब्ल्यू ई के में, लेकिन ये एक्चुअल में क्या क्या है? वी आई। ठीक है, आगे देखिए, ये एक मजबूत और विश्वसनीय नेटवर्क बना, बन जाएगा जो ग्राहकों की डिजिटल जरूरतों को पूरी करेगा। क्लियर दोस्तों, पहले क्या हुआ क्या दोस्तों, जियो आया और जियो ने सभी को पीछे छोड़ दिया। इस चक्कर में इन्होंने अपना टाई अप कर लिया और वोडाफोन और आइडिया की जगह क्या कर दिया, बी आई। क्लियर दोस्तों, सरकार ने बकाया भुगतान को लेकर, सरकार के बकाया भुगतान को लेकर सुप्रीम कोर्ट से मंजूरी मिलने के बाद कंपनी ने ढाई हजार करोड़ रुपए के रूप में फंड जुटाने की योजना के बीच रिबॉन्ड करने का फैसला लिया। दोस्तों होता क्या है, जब हमें नेटवर्क अच्छा मिलता है तो हम उस कंपनी से जुड़ जाते हैं। आजकल लोग इंटरनेट के माध्यम से बहुत सारे काम कर रहे हैं, जैसे आप भी पढ़ रहे हो, तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए और ये अपना जो भुगतान है वो नहीं कर पा रहे थे क्योंकि इनके ग्राहक की कमी हो गई थी, इसलिए ढाई हजार करोड़ का भुगतान के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने इनको फटकार लगाई और जल्दी से जल्दी जमा कराने के लिए कहा। इस कारण इन्होंने बहुत जल्दी और अच्छा फैसला लेते हुए क्या किया, बॉन्ड कर लिया। अब दोस्तों आइडिया का जो नेटवर्क हो टावर थे उनको वोडाफोन भी उपयोग कर सकेगा और वोडाफोन है उनको आइडिया भी उपयोग कर सकेगा। इसलिए क्या है, नेटवर्क बहुत ही सुदृढ़ हो जाएगा, बहुत ही सुचारू रूप से चलने लगेगा। जहां पहले नहीं नेटवर्क पकड़ता था, अब नेटवर्क की पहुंच अच्छी हो जाएगी। क्लियर दोस्तों, चाहे आप वोडाफोन उपयोग कर रहे हैं चाहे आइडिया, तो इसलिए इन्होंने क्या किया, बी आई के रूप में टाई अप कर लिया। क्लियर दोस्तों, ये, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बन, बताइए बी आई कौन कौन सी कंपनियों का संगठन या समूह है, तो वोडाफोन और आइडिया। कौन? वोडाफोन और आइडिया। दोस्तों ये आपको याद रखना है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। आगे दोस्तों शिक्षा मंत्री जी हैं जिन्होंने इंग्लिश प्रो ऐप जारी किया। दोस्तों देखिए दोस्तों, हमारे कई ग्रामीण इलाके ऐसे हैं जहां इंग्लिश के में बच्चे थोड़े अच्छे नहीं होते हैं, इसलिए उनकी इंग्लिश को सुधारने के लिए केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने इंग्लिश प्रो नामक निःशुल्क मोबाइल ऐप लॉन्च किया, जिससे यूनिवर्सिटी सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी के तहत English and foreign language university Hyderabad द्वारा विकसित किया गया। अब दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्री ने कौन सा ऐप जारी किया, तो वह है इंग्लिश प्रो। और ये दोस्तों निःशुल्क है। कैसा है? निःशुल्क है। जिसे यूनिवर्सिटी, कौन सी यूनिवर्सिटी? यूनिवर्सिटी सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी के तहत। किसके तहत? यूनिवर्सिटी सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी के तहत English and foreign language university Hyderabad द्वारा विकसित किया गया है। ये इंपॉर्टेंट है, कौन सी यूनिवर्सिटी के तहत विकसित किया है? English and foreign language university Hyderabad. आगे चलते हैं दोस्तों, यह एक उपयोगी डिजिटल साधन होगा और शिक्षक छात्रों की विभिन्न पृष्ठभूमि लोगों हेतु शैक्षणिक संसाधन का कार्य करेगा। आगे दोस्तों, यह शिक्षार्थियों की अनूठे तर, अनूठे भारतीय तरीके से भारतीय अंग्रेजी उच्चारण विकसित करने में मदद करेगा। अब देखिए दोस्तों, भारतीय अंग्रेजी यानी हम ब्रिटिश इंग्लिश भी कह सकते हैं। हमारी जो इंग्लिश है उसकी नींव ब्रिटिश से पड़ी है, क्योंकि इतने साल देश गुलाम रहा है, तो भारतीय जो इंग्लिश है उसमें ब्रिटिश इंग्लिश आती है। ब्रिटिश इंग्लिश को ही हम उपयोग में लेते हैं। वैसे अंग्रेज जो है American English, Australian English, English भी कई प्रकार की होती है जिनके प्रोनाउंसिएशन अलग-अलग होते हैं। तो हमारे यहाँ जो बोली जाती है वो ब्रिटिश इंग्लिश बोली जाती है। क्लियर दोस्तों, ये आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है कि कौन सा ऐप है इंग्लिश प्रो, जिसे कौन से सो, यूनिवर्सिटी सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी के तहत, कौन सी यूनिवर्सिटी ने? English and foreign language university Hyderabad. मैं बार-बार इसलिए दोहराऊं दोस्तों जिससे आपको आराम से याद रह सके, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लियर दोस्तों। अगले, व्हाट्सएप ने साइबर सुरक्षा हेतु साइबर पीस फाउंडेशन के साथ करार किया। अब देखिए दोस्तों, आजकल क्या है, साइबर सिक्योरिटी के बहुत ही ज्यादा मामले आ रहे हैं, लोग हैक कर रहे हैं, ठीक है। चाइना तो आजकल साइबर अटैक बहुत ज्यादा कर रहा है, और आपने देखा होगा, सुना होगा, ऑस्ट्रेलिया में उसने साइबर अटैक किया था। तो आजकल क्या है, और आपके जब हैक हो जाती है चीज तो आपकी पर्सनल जो होती है इंफॉर्मेशन वो दूसरे के पास चली जाती है, उसका उपयोग करके वो आपके साथ फ्रॉड कर सकता है, आपके साथ गलत आपका उपयोग कर सकता है आपकी इंफॉर्मेशन का, जैसे कि आपकी बैंक बैलेंस वगैरह उड़ाने में। तो बहुत सारे आपकी साइबर सिक्योरिटी को लेके, ये मानो आप साइबर आजकल ले साइबर सिक्योरिटी आपकी बहुत बड़ी सिक्योरिटी हो गई है, क्योंकि ये बहुत बड़ा आजकल सबके इसका उपयोग करते हैं साइबर जो चीजें हैं उनका, इसलिए इसकी सिक्योरिटी को, सुरक्षा को बढ़ाने के लिए उसने पीस फाउंडेशन के साथ क्या किया, करार किया।
व्हाट्सएप ने छात्रों के बीच साइबर सुरक्षा एवं जागरूकता फैलाने के लिए साइबर सुरक्षा think tank cyber peace foundation के साथ साझेदारी की। आगे देखिए दोस्तों, जागरूकता कार्यक्रम ई रक्षा कार्यक्रम के तहत शुरू किया गया और इसे चरणों में लागू किया जाएगा, यानी एक साथ लागू नहीं किया जाएगा, इसे चरणों में लागू किया जाएगा। क्लियर दोस्तों? आगे प्रथम चरण में 2020 तक पाँच क्षेत्र दिल्ली, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड और महाराष्ट्र में पंद्रह हजार छात्रों को शामिल किया जाएगा। क्लियर दोस्तों, कौन कौन से क्षेत्र हैं? पाँच क्षेत्र, दिल्ली, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड और महाराष्ट्र। ये इंपॉर्टेंट चीज है। प्रथम चरण में पाँच क्षेत्र हैं, उनका नाम आपको याद होना जरूरी है, ठीक है। और ये सुरक्षा क्या है? साइबर पीस फाउंडेशन की साझेदारी से की गई है। और वो जागरूकता कार्यक्रम कौन सा था? ई रक्षा कार्यक्रम के तहत। क्लियर दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, आप इनको जरूर याद रखें। अगले चलते हैं दोस्तों हम। इंग्लैंड के क्रिकेटर इयान बेल ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। इंग्लैंड के जो क्रिकेटर हैं दोस्तों, इयान बेल बहुत ही प्रसिद्ध क्रिकेटर हैं, उन्होंने वर्तमान में संन्यास ले लिया है और इनके फैंस इस चीज से काफी दुखी हैं, क्योंकि हर फैंस आता है उसका जो चहेता खिलाड़ी है वो मैदान पर खेलता हुआ उसे दिखे। क्लियर दोस्तों, इंग्लैंड के प्रसिद्ध क्रिकेटर इयान बेल ने 38 वर्ष की उम्र में घोषणा की संन्यास की। वह 2020 के घरेलू सत्र की समाप्ति पर क्रिकेट के सभी प्रारूप से संन्यास ले लेंगे। यानी अभी घर घरेलू जो सीरीज चल रही है, जैसे हमारे यहाँ आईपीएल घरेलू सीरीज है, उसके खत्म होने के बाद 2020 के सारे प्रारूपों से क्या ले लेंगे, संन्यास ले लेंगे। तो दोस्तों ये पूछा जाता है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने वाले ब्रिटेन के कौन से खिलाड़ी हैं, तो आप नाम उनका आंसर दोगे इयान बेल। क्लियर दोस्तों, इयान बेल ने टेस्ट क्रिकेट पर ध्यान देने के लिए 2015 में ओडीआई क्रिकेट से संन्यास लिया था। किससे संन्यास लिया दोस्तों? ओडीआई क्रिकेट, यानी इसको कहते हैं वनडे क्रिकेट से संन्यास लिया था 2015 में। वह पाँच बार विश्व विजेता हैं और पूरा अपना पूरा कैरियर वॉरविकशायर के साथ बिताया। क्लियर दोस्तों, ये इनके क्या है, कोच हैं। और अभी इंग्लैंड के जो टेस्ट कप्तान है वो जो रूट हैं दोस्तों, ये भी याद रखना है आपको। पूछ सकता है कि वर्तमान में इंग्लैंड के टेस्ट क्रिकेट के संन्यास, सॉरी टेस्ट के जो है कप्तान वो कौन है, तो वो जो रूट है। क्लियर दोस्तों, ये आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि हाल ही में कौन से क्रिकेटर ने संन्यास की घोषणा की इंग्लैंड के, तो वो आपके आएँगे इयान बेल। आगे दोस्तों, जम्मू कश्मीर में टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट शुरू हुआ। देखिए बहुत खुशखबरी की बात है दोस्तों, 370 खत्म होने के बाद लोग कयास लगा रहे थे पता नहीं जम्मू कश्मीर की कैसी हालत होगी, लेकिन अभी वहां की हालत बहुत ही अच्छी और सुदृढ़ है, शांतिपूर्ण तरीके से है और सुधार बहुत सारे जो पहले नहीं होते थे वो अब बहुत सारे सुधार हैं 370 खत्म होने से, ये बहुत ही अच्छा है। जम्मू कश्मीर के कुंगम डोरापट्टनम पट्टन में एसओपी और दिशा निर्देशों को सख्त अनुपालन के साथ ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट आयोजित किया जा रहा है। दोस्तों ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट आयोजित किया जा रहा है, जिसको हम टी ट्वेंटी भी कहते हैं। क्लियर है? इसका उद्घाटन बारामूला बारामूला एक जिला है दोस्तों, के उपायुक्त G N Rao G N Rao Jammu Kashmir के जिला युवा सेवा और खेल अधिकारी द्वारा किया गया। टूर्नामेंट की शुरुआत कोविड 19 के कारण रुकी हुई विभिन्न खेल गतिविधियों को पुनः पूरा करने के का एक बड़ा कार्यक्रम है दोस्तों। तो आप, आपसे पूछ सकता है कि बताइए हाल ही में जम्मू कश्मीर जो है राज्य, उसमें टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट, कौन सा टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट शामिल सॉरी चालू किया, तो वो आप उसका आंसर देखेंगे। और जम्मू कश्मीर के कुंगम डोरा पट्टन में एसओपी के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए दोस्तों इसके जो है आयोजन का उद्घाटन किसने किया? जीएन राव ने। किसने? जीएन राव ने। क्लियर दोस्तों, ये आपके पूछा जा सकता है कि उद्घाटन किसने किया? जीएन राव ने। हम अगले चलते हैं अगली। पियरे गैल गैसली ने F one Italian grand prix 2020 जीती। ये दोस्तों रेस होती है जो स्पीड गाड़ी होती है उनसे रेस होती है। इसके बारे में स्कूडेरिया अल्फा टेरी के रेसर पियरे गैसली फ्रांस ने 6 सितंबर 2020 को आयोजित formula one Italian grand prix 2020 जीती। दोस्तों इसके नाम थोड़े से याद करना आपके लिए भले ही कठिन होगा, लेकिन आपको याद रखने जरूरी है क्योंकि आजकल करंट के ही सवाल बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। उनका यह उनकी पहली ग्रैंड प्रिक्स जीत थी। दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट है, कौन सी थी इनकी? फर्स्ट जीत थी। क्लियर है। मैकलारेन के driver Carlos Sainz junior Spain से हैं जो दूसरे स्थान पर। इसके बाद रेसिंग पॉइंट के रेसर लॉस स्ट्रोल कनाडा रहे। यानी पहले नंबर पर जो दोस्तों रहे वो तो कौन थे? पियरे गैसली, जो कहां से थे? फ्रांस से। क्लियर है। पहला क्वेश्चन आपसे, ये कब आयोजित की? 6 सितंबर 2020 को आयोजित है। इसमें formula one Italian grand prix 2020 जीती है। ये भी है कि कौन सी सीरीज जीती, तो formula one Italian grand prix 2020 जीती। और उनकी कौन सी जीत थी दोस्तों? ये पहली जीत थी। आगे दोस्तों चल आगे देखिए सेकंड नंबर पर कौन रहे थे दोस्तों? कार्लेस सैज जूनियर जो हैं कहाँ के? स्पेन के। और थर्ड कौन से थे दोस्तों? लांस स्ट्रोल कनाडा के रहे। लुइस हैमिल्टन 10 सेकंड स्टॉप और पेनल्टी के बाद सातवें नंबर पर थे। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। जम्मू कश्मीर में भांग औषधि परियोजना शुरू। दोस्तों देखिए, भांग ये औषधि के रूप में जो है वो परियोजना शुरू की गई है, इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने घोषणा की है कि जम्मू कश्मीर में पहली भांग औषधि परियोजना स्थापित की जाएगी। दोस्तों ये भारत की पहली है और वो भी कहाँ शुरू की है? जम्मू कश्मीर में। तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए बहुत ज्यादा हो जाता है। भांग औषधि परियोजना की स्थापना कनाडा और Indian Institute of Integrative Medicine triple I M Jammu के सहयोग से की गई है। इसमें सहयोग किस किस का है वो भी देख लो दोस्तों। कनाडा और Indian Institute of Integrative Medicine और जम्मू कश्मीर, इसमें तीनों का सहयोग है, उसके तहत ये शुरू की गई है उनके सहयोग से। आगे दोस्तों, केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद जम्मू कश्मीर में यह पहला बड़ा विदेशी निवेश है। दोस्तों पहला बड़ा निवेश, देखिए अब पहले यहाँ विदेशी निवेश कम हुआ करते थे, लेकिन अब यहाँ विदेशी निवेश अच्छे होने लगे हैं। इसकी स्थापना 31 अक्टूबर 2019 को हुई थी, यानी जम्मू कश्मीर जो है वो आ, क्या बना था, केंद्र शासित प्रदेश ओटी, तो 31 अक्टूबर 2019 को ये बना था। क्लियर दोस्तों। और 31 अक्टूबर को दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती मनाई जाती है, उस, उस दिन ये क्या बना दोस्तों, वो बना था, अरे वो केंद्र शासित प्रदेश। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। कर्नाटक ने विश्व बैंक की सहायता से प्रोजेक्ट रिवार्ड की को मंजूरी दी। क्लियर दोस्तों, कर्नाटक सरकार ने rejuvenating watershed for agriculture resilience through innovative development reward नामक परियोजना को मंजूरी दी। कर्नाटक सरकार ने कौन सी दोस्तों, रिवार्ड। क्लियर है, इसकी फुल फॉर्म क्या है, rejuvenating watershed for agriculture religion through innovating development नामक परियोजना को क्या की मंजूरी। यह कर्नाटक के कम भूजल स्तर वाले 20 ताल, तालुकाओं में 50,000 हेक्टेयर भूमि को शामिल करके मृदा और जल संरक्षण सुनिश्चित करने के लिए शुरू की गई है। इस परियोजना का कुल खर्च 600 करोड़ रुपए होगा। 70 परसेंट राशि यानी 420 करोड़ रुपए विश्व बैंक द्वारा प्रदान की जाएगी। ये भी दोस्तों ध्यान रखने वाली है कि 70 परसेंट किसकी भूमिका है इसमें, विश्व बैंक की भूमिका है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं अगली न्यूज पे। आईआईटी दिल्ली के इनक्यूबेटेड स्टार्टअप ने चक्र डी डी कोव नाम लॉन्च किया। क्या किया? चक्र डी कोव लॉन्च किया। क्लियर दोस्तों, आईआईटी दिल्ली के इंक्यूबेटेड स्टार्टअप चक्र इनोवेशन ने क्या किया? एन नाइन्टी फाइव मास्क को कीटाणु रोधित करने के लिए चक्र डी कोव लॉन्च किया। चक्र डी कोव एक नवीनतम कीटाणु रोधन तंत्र के साथ के कैबिनेट के आकार में बनाया गया है, जो एन नाइन्टी फाइव मास्क के छिद्रों की सफाई हेतु ओजोन गैस की उच्च भेद्यता का उपयोग करता है। इसकी डिजिटल परतों को पूरी तरह से कीटाणुरोधित करता है। ओजोन एक प्रबल ऑक्सीकारक है जो एक जो वायरस आरएनए पर क्या करती है, अपना प्रभाव करती है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब दोस्त
प्रवेश रावल को राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय एनएसडी का अध्यक्ष क्या किया दोस्तों, नियुक्त किया गया है। दोस्तों परेश रावल बहुत ही फेमस कलाकार हैं बॉलीवुड के और इन्होंने बहुत सारी कई हिट फिल्मों में काम किया है, आपने देखा होगा, हास्य कलाकार का, विलन का, और बहुत पहले, इससे पहले इन्होंने फिल्मों से पहले थिएटर में काम करते थे। दोस्तों वह प्रतिष्ठित फिल्म प्रतिष्ठित वह फिल्मों में प्रतिष्ठित होने के बाद भी थिएटर में सक्रिय रहे। यानी पहले तो इन्होंने काम फिल्मों में, उसमें थिएटर में किया ही था, लेकिन उसके बाद भी थिएटर में इन्होंने लगाव अपना नहीं छोड़ा। कृष्ण वर्सेज कन्हैया और गुजराती नाटक डियर फादर जैसी प्रस्तुतियों में उनकी प्रस्तुतियों में ने असाधारण प्रदर्शन किया और उन्होंने दोस्तों फिल्म जो है राम लखन, अंदाज अपना अपना, फिर हेरा फेरी, हेरा फेरी, उरीद है जैसी कई हिट फिल्में इन्होंने क्या की दोस्तों काम किया इन्होंने और इनका काम बहुत ही सराहा गया और बहुत ही हिट हुआ इनका कार्य। और इन्होंने जो फिल्मों में अधिकतर जिनकी फिल्में हैं दोस्तों हिट ही हुई थी, ऐसी नहीं है कि कोई भी फिल्म ज़्यादा ऐसी सुपर फ्लॉप हुई हो, क्योंकि इनके जो अंदर की क्षमता है दोस्तों बहुत ही एकदम निखार के साथ साथ अपने करेक्टर में ढल जाते हैं दोस्तों। ऐसा लगता नहीं है कि यहाँ प्रवेश रावल है, ऐसा लगता है कि वो करेक्टर बिल्कुल हमारे सामने, नज़रों के सामने काम कर रहा है दोस्तों। क्लियर दोस्तों? तो पूछ सकता है कि बताइए हाल ही में एनएसडी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? तो किसको नियुक्त किया गया है दोस्तों? प्रवेश रावल को। आगे चलते हैं दोस्तों। यूनिसेफ द्वारा भारत की बाल मृत्यु दर में कमी का अनुमान लगाया है। दोस्तों, जो बाल और मातृ मृत्यु दर है, उनकी रिपोर्ट जारी करता है अंतर्राष्ट्रीय संगठन है यूनिसेफ। उसने क्या किया दोस्तों? बाल मृत्यु में कमी का अनुमान लगाया है। यूनिसेफ ने W H O people sorry population division of UN department of economic and social affair और विश्व बैंक के साथ मिलकर बाल मृत्यु दर की क्या की रिपोर्ट जारी की। भारत में पाँच वर्ष से कम आयु की मृत्यु दर प्रति एक हज़ार बच्चों के जन्म पर 1990 में दोस्तों 126 मृत्यु थी और 2019 में ये कितनी है? चौंतीस, थर्टी फोर हो गई है। भारत में 2019 में पाँच वर्ष से कम आयु की मृत्यु, कम आयु की मौतें 824 हैं। क्लियर दोस्तों, यानी 824 बच्चे क्या रहते हैं दोस्तों? ज़िंदा रहते हैं एक हज़ार में से। और क्लियर दोस्तों, आगे देखिए दोस्तों, इसमें जो है अपने क्वेश्चन कौन कौन से बन सकते हैं। बन सकता है कि दोस्तों यूनिसेफ ने हाल ही में जो आंकड़ा जारी किया है उसमें एक हज़ार बच्चे पर कितने बच्चे की मौत हो रही है? थर्टी फोर की। क्लियर दोस्तों, देखिए यूनिसेफ ने डब्ल्यू एच ओ यूनिसेफ ने W H O population division of UN department of economic and social affairs और विश्व बैंक के साथ मिलकर ये क्या की रिपोर्ट जारी की। तो पूछ सकता है दोस्तों इसके भागीदार कौन कौन थे, तो आपको बताना है population division of UN department of economic and social affair और विश्व बैंक। क्लियर, और डब्ल्यू एच ओ भी इसका क्या है, भागीदार है इस रिपोर्ट को जारी करने में। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। एनएसडीसी, एनएसडीसी ने डिजिटल कौशल प्रशिक्षण बढ़ाने हेतु लिंक्ड इन के साथ समझौता किया। किसके साथ समझौता किया दोस्तों? लिंक्ड इन के साथ। तो पूछ सकता है दोस्तों एनएसडी ने हाल ही में किसके साथ सम, समझौता किया है, तो आपका क्या आंसर होगा? लिंक्ड इन। और ये क्यों किया है दोस्तों? डिजिटल कौशल प्रशिक्षण को क्या किया है, बढ़ावा देने के लिए। राष्ट्रीय कौशल विकास नगर विकास निगम एनएसडीसी ने अपेक्षित डिजिटल कौशल हेतु लिंक्ड इन के शिक्षण संस्थान उपलब्ध कराने के लिए लिंक्ड इन के साथ क्या किया है, करार किया है। इसके तहत 10 निःशुल्क लिंक्ड इन शिक्षण मार्ग जिसमें मांग के तहत टेक नौकरियों में 140 कोर्स शामिल हैं। कितने दोस्तों पूछ सकता है आपको कि कित, कितने 10 निःशुल्क हैं और नौकरियों के लिए कितने 140 कोर्स हैं इसमें शामिल हैं। को 31 मार्च 2020 तक स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म पर निःशुल्क उपलब्ध कराया जाएगा। कब तक निःशुल्क उपलब्ध कराया जाएगा दोस्तों? 31 मार्च 2021 तक इसको क्या किया जाएगा दोस्तों? निःशुल्क किया जाएगा, उपलब्ध कराया जाएगा। तो पूछ सकता है दोस्तों कि बताइए एनएसडी ने किसके साथ समझौता किया है? तो लिंक्डइन के साथ। इसमें कितने कोर्स हैं? तो 140। और ये कब तक निःशुल्क होगा दोस्तों? 31 मार्च 2021 तक ये क्या होगा? निःशुल्क होगा। क्लियर दोस्तों, आगे चलिए, आगे बात करते हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने W H O South East Asia region के सत्र में भाग लिया। दोस्तों हमारे स्वास्थ्य मंत्री वो हैं हर्षवर्धन जी। क्लियर दोस्तों, स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने W H O South East Asia region S E A R O के सेवेंटी थ्रीवें सत्र में वर्चुअली भाग लिया दोस्तों। इस वर्ष के सत्र का केंद्रीय विषय कोविड नाइन्टीन महामारी का उपाय और टीका था दोस्तों। तो पूछ सकता है दोस्तों कि बताइए हाल ही में हमारे स्वास्थ्य मंत्री ने डब्ल्यू एच के साथ कौन सी रीजन की मीटिंग में भाग लिया? तो एशिया रीजन के सत्र में क्या लिया? भाग लिया। दोस्तों इसका कौन सा सीजन था? 73 सीजन था, जो कैसे संपन्न हुआ? वर्चुअली संपन्न हुआ। क्लियर दोस्तों, आगे यह उपराष्ट्रपति, यह थाईलैंड के उपराष्ट्रपति और स्वास्थ्य मंत्री अनुतिन चारण विराकुल की अध्यक्षता में क्या हुआ दोस्तों? संपन्न। ये भी पूछ सकता है कि इसकी अध्यक्षता कौन की, तो आपको बताना है थाईलैंड के उप प्रधानमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री। दोस्तों एक ही है, ये उप प्रधानमंत्री भी हैं और स्वास्थ्य मंत्री हैं भी, तो इनका नाम क्या है? अनुनित, अनुतिन चारण विराकुल की अध्यक्षता में क्या हुआ दोस्तों? संपन्न हुआ। इसका जो दोस्तों मोटिव था वो क्या था? कोविड नाइन्टीन महामारी से का उपाय एवं टीका था। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। अगला है ऑस्कर विजेता निर्देशक जीरी मेजेल का निधन। दोस्तों बिल्कुल ये बहुत ही फेमस हस्ती थे, इन्होंने अपने फिल्मों में इसके लिए ऑस्कर का क्या किया, जीता था दोस्तों। तो इससे सवाल पूछ सकता है कि बताइए हाल ही में इंटरनेशनल कलाकार किसका निधन हुआ? ये हॉलीवुड के कलाकार थे दोस्तों, जीरी मेजल का क्या हुआ? निधन हुआ जीरी मेंजल का। चेक के ऑस्कर विजेता, ये दोस्तों इनका देश क्या था? चेक के विजेता निदेशक थे दोस्तों जीरी मेंजेल। 82 में स्वास्थ्य समस्याओं के कारण इनका क्या हुआ? निधन हुआ। उन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ में अपनी फिल्म क्लोजली वॉच ट्रेन के लिए सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म अकादमी पुरस्कार जीता दोस्तों। दो दोस्तों, जिसको ऑस्कर भी कहते हैं, ठीक है। और उन्होंने दूसरा 1986 में dark comedy My Sweet Little Village के लिए अपना दूसरा अकादमी पुरस्कार नामांकन हासिल किया, लेकिन इसमें क्या है दोस्तों, वो विजेता नहीं हुए, लेकिन उनका नॉमिनेशन ज़रूर फ़ाइल हुआ। क्लियर दोस्तों? तो पूछ सकता है हाल ही में कौन से ऑस्कर विजेता, कौन से किस निदेशक का निधन हुआ? तो जीरी मेंजल। और दोस्तों इन्होंने किसके लिए ऑस्कर जीता? तो 1967 में अपनी क्लोजली वॉच ट्रेन के लिए इन्होंने क्या किया? सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म सिर्फ़ सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म अकादमी का पुरस्कार <clears throat> जीता। और उन्होंने 1986 में क्या किया दोस्तों? माई सूट लिटिल विलेज के लिए इन्होंने क्या किया दोस्तों? नामांकन हासिल किया, लेकिन ये जीत नहीं सके, ओनली नॉमिनेटेड होकर रोक रह गए। क्लियर दोस्तों, अगला चलते हैं हम। अगला हमारा सब जो है, मास्टर कार्ड ने central bank digital currency platform launch किया। मास्टर कार्ड ने central bank digital currency platform क्या किया दोस्तों? लॉन्च किया। मास्टर कार्ड ने central bank digital currency CBDC testing platform launch किया, जो केंद्रीय बैंकों को राष्ट्रीय डिजिटल मुद्राओं का मूल्यांकन हेतु और जाँच करने में सक्षम बनाएगा। यह वर्चुअल टेस्टिंग एनवायरनमेंट और केंद्रीय वाणिज्य की बैंक और टैंक एंड एडवाइजरी को मास्टर कार्ड द्वारा किसी देश या क्षेत्र में सीबीडीसी की उपयुक्तता का मूल्यांकन करेगी। क्लियर दोस्तों? देखिए दोस्तों, इसमें क्या सवाल बनते हैं। मास्टर कार्ड ने सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी क्या किया? लॉन्च किया। तो मास्टर कार्ड ने कौन सा लॉन्च, क्या लॉन्च किया दोस्तों? तो central bank digital currency platform launch किया। क्लियर दोस्तों? सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी जिस, जिसका शॉर्ट फॉर्म है सीबीडीसी, ये भी पूछ सकता है दोस्तों, सीबीडीसी की क्या है फुल फॉर्म पूछ लेगा तो central bank digital currency testing platform launch किया दोस्तों। कौन सा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया? टेस्टिंग प्लेटफॉर्म, जो क्या करेगा दोस्तों, जो केंद्रीय बैंकों को राष्ट्रीय डिजिटल मुद्राओं का मूल्यांकन और जाँच करने में सक्षम बनाएगा। क्लियर दोस्तों? ये वर्चुअल टेस्टिंग एनवायरनमेंट है दोस्तों। ये क्या है दोस्तों? ऑनलाइन होगा, वर्चुअल होगा। क्लियर दोस्तों? आगे चलते हैं। शिक्षा मंत्रालय शिक्षक पर्व के तहत सम्मेलन आयोजित करेगा। दोस्तों शिक्षा मंत्रालय क्या करेगा? शिक्षक शिक्षक पर्व जो 5 सितंबर को मनाया जाता है, गया था, उसके तहत क्या करेगा? एक सम्मेलन का आयोजन करेगा। शिक्षा मंत्रालय शिक्षक पर्व के तहत 21वीं सदी में स्कूल शिक्षा पर दो दिवसीय सम्मेलन का आयोजन कर रहा है। सम्मेलन का पहला दिन प्रथम दिन जो होगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा रचनात्मक तरीके से एनईपी के कार्यान्वयन हेतु प्रधान अध्यापकों और अध्यापकों को विशेष ध्यान सहित संबोधित किया गया। पहले दिन क्या किया दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनमें क्या किया, संबोधन किया। क्लियर दोस्तों, स्कूली शिक्षा हेतु एनईपी महत्वपूर्ण विषयों से जो रहस्य हटाने हेतु हेतु विशेषज्ञ पेशेवर द्वारा चर्चा दूसरे दिन आयोजित की गई। तो पहले दिन दोस्तों क्या किया, प्रधानमंत्री जी ने इनको संबोधित किया। दूसरे दिन क्या किया, स्कूली शिक्षा हेतु एनईपी के महत्वपूर्ण विषयों पर रहस्य हटाने हेतु विशेषज्ञ पेशेवरों द्वारा चर्चा आयोजित की गई। दोस्तों आपस में चर्चा की उन्होंने। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। आगे दोस्तों क्या है, एसबीआई जैविक कपास उत्पादक को ऋण हेतु उत्पाद S A F A L launch किया। और ये किसने किया दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया, एसबीआई ने। भारतीय स्टेट बैंक ऐसे जैविक कपास उत्पादकों हेतु ऋण एक ऋण उत्पाद S A F A L launch करेगा जिनका कोई ऋण इतिहास नहीं है, यानी जिन्होंने अब तक ऋण नहीं लिया उनके लिए ये सुविधा क्या होगी, मिलेगी। एस ए एफ एल का पूरा नाम safe and first fast agriculture launch है, यानी सेफ एंड, तो पूछ ले दोस्तों कि बताइए S A S A F A L का पूरा नाम क्या है दोस्तों, तो safe and fast agriculture loan है। और यह एक व्यवसाय के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई और मशीन लोन लर्निंग एमएल का क्या करेगा, उपयोग करेगा। उत्पाद की घोषणा federation of Indian chambers of commerce and industry F I C C I द्वारा आयोजित फिनटेक सम्मेलन में S B I M D C M Setty द्वारा शुरू की गई। तो दोस्तों इससे बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सवाल निकल रहे हैं कि बताइए हाल ही में एसबीआई ने कौन सा जो कपास उत्पादकों के लिए कौन सा ऋण लॉन्च किया, तो एस ए एफ ए एल। अब दोस्तों S A F A L की अगर फुल फॉर्म पूछ ले तो safe and fast agriculture loan होगा दोस्तों। क्लियर दोस्तों, आगे दोस्तों पूछ ले वो कि यह उत्पाद, देखो दोस्तों एफ आई सी सी आई की फुल फॉर्म पूछ ले तो federation of Indian chambers of commerce and industries, ठीक है दोस्तों, द्वारा क्या किया, फिनटेक सम्मेलन में S B I M D C M Setty द्वारा क्या किया दोस्तों, आयोजित किया। तो आपको पूछ ले कि एसबीआई के एमडी कौन है, तो दोस्तों क्या उन्हें सी एस सेट्टी। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं।
अगला, राफेल लड़ाकू विमान औपचारिक रूप से भारतीय वायुसेना में शामिल हुआ। दोस्तों आपको पता होगा राफेल हाल ही में आया था, क्लियर है, फ्रांस से हमने ये लड़ाकू विमान लिया है, ठीक है। और चीन से युद्ध की परिस्थिति को देखते हुए ये समय से पहले हमने क्या कर इसकी डिलीवरी करवाई थी नरेंद्र मोदी जी ने। राफेल लड़ाकू विमान को भारतीय वायुसेना की सत्रह स्क्वाड्रन गोल्डन एरो से औपचारिक रूप से <clears throat> शामिल किया। राफेल का प्रवेश भारत फ्रांस सामरिक संबंधों को दर्शाता है, यानी भारत और फ्रांस के अच्छे संबंध हैं दोस्तों, इसलिए इन्होंने क्या किया, समय से पहले भी डिलीवरी की है राफेल की हाल ही में। राफेल किसी भी अन्य लड़ाकू जेट की तुलना में अधिक ईंधन हथियार ले जा सकता है और एक बार में कई मिशनों को पूरा करने में क्या है दोस्तों सक्षम है। इससे हमारे सामरिक दृष्टि है युद्ध कौशल की वो बहुत ही मजबूत होगी। <clears throat> क्लियर दोस्तों? तो दोस्तों इससे सवाल ये बनता है हमारा, राफेल विमान को भारतीय वायुसेना की सत्रह स्क्वाड्रन गोल्डन ईरो में औपचारिक रूप से क्या किया है, शामिल किया। तो किसमें शामिल किया तो दोस्तों पूछ लेगा seventeen squadron golden arrow, golden arrow में इसे क्या किया है, औपचारिक रूप से शामिल किया है। क्लियर दोस्तों? आगे, दक्षिण भारत की पहली किसान रेल को अनंतपुरम से दिल्ली रवाना किया। दक्षिण भारत की पहली किसान रेल को अनंतपुरम से दिल्ली क्या किया, रवाना किया। केंद्रीय केंद्रीय कृषि मंत्री अनंतपुरम आंध्र प्रदेश की नई दिल्ली और के बीच दक्षिण भारत की पहली देश की, की और दूसरी किसान रेल को हरी झंडी दिखाई। <clears throat> ये किसान रेल 40 घंटों में 2150 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। दोस्तों ये किसान रेल कितने 40 घंटे में 2150 किलोमीटर की दूरी क्या करेगी, तय। पहली किसान रेल महाराष्ट्र में देवलाली और बिहार के दानापुर के बीच चली थी। क्लियर दोस्तों? तो दोस्तों यहाँ से सवाल क्या पूछे कि दक्षिण भारत की पहली किसान रेल जो है वो कहाँ से कहाँ तक चलेगी, तो अनंतपुरम से दिल्ली के लिए चलेगी। क्लियर दोस्तों? अनंतपुरम कहाँ है दोस्तों, आंध्र प्रदेश में, और नई दिल्ली आप जानते ही हो भारत की क्या है, राजधानी है। के बीच दक्षिण भारत की पहली और देश की कौन सी है दोस्तों, दूसरी। अब ये दोस्तों 40 घंटे में कितनी दूरी तय करेगी, 2150 किलोमीटर। और दोस्तों इससे अगला सवाल बनता है हमारा कि पहली किसान रेल कहाँ चली, तो महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर के बीच चली थी। और ये कौन सी दोस्तों, दूसरी है। आगे चलते हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश में जैविक खाद्य प्रसंस्करण इकाई का उद्घाटन किया। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने उत्तर प्रदेश के Messrs organic India private limited नामक जैविक खाद्य संस्करण इकाई का उद्घाटन किया। क्लियर दोस्तों? अभी दोस्तों उन्होंने हाल ही में मैं बता दूँ, हरसिमरत कौर ने जो है उन्होंने क्या किया, किसान बिल जो लाई मोदी सरकार उसके साथ ये नहीं खड़ी हुई थी और उन्होंने क्या किया दोस्तों, कैबिनेट से ही अपना मंत्री पद से क्या दे दिया, इस्तीफा दे दिया दोस्तों। इकाई प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार प्रदान करके पाँच हजार किसानों को लाभान्वित करेगी। इसे पचपन पॉइंट तेरह करोड़ रुपए कुल लागत के साथ स्थापित किया गया और प्रतिदिन के प्रसंस्करण क्षमता तीन एम टी और इकाई 350 करोड़ रुपए की कृषि उपज का क्या दोस्तों इसमें मूल्यांकन होगा। क्लियर दोस्तों? दो, दोस्तों इससे सवाल बनते हैं कि केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्री कौन थे? हमारे हरसिमरत कौर थी उद्योग मंत्री। और दोस्तों इन्होंने क्या किया, उत्तर प्रदेश के Messrs organic India private limited नामक जैविक खाद्य प्रसंस्करण की उद्घाटन किया। तो दोस्तों आपसे पूछ सकता है कि उत्तर प्रदेश में क्या लॉन्च किया, तो मैं, मैं Messrs organic India of India private limited नामक जैविक खाद्य प्रसंस्करण इकाई का उद्घाटन किया दोस्तों। अगला चलते हैं दोस्तों, विश्व बैंक ने एचपी, क्लियर दोस्तों, Hindustan HP state road transformation project हेतु ऋण को मंजूरी दी दोस्तों। क्लियर है? विश्व बैंक ने एचपी यानी Himachal Pradesh state road transformation project के कार्यान्वयन हेतु 82 मिलियन डॉलर के ऋण को क्या दे दी, मंजूरी दे दी। पूछ सकता है कितने डॉलर के जो लोन मिला है भारत को एचपी प्रोजेक्ट के लिए, तो आपको कितना 82 मिलियन डॉलर का। यह परियोजना राज्य सड़क नेटवर्क की स्थिति में सुधार, लचीलापन और इंजीनियरिंग मानक सुधारों करके हिमाचल प्रदेश के परिवहन और सड़क सुरक्षा संस्थानों को क्या करेगा दोस्तों, मजबूत करेगी। और ऋण समझौता पर भारत सरकार और हिमाचल प्रदेश सरकार के साथ विश्व बैंक ने क्या किया दोस्तों, हस्ताक्षर किए। इसमें कौन कौन दोस्तों भागीदार हैं? भारत सरकार, हिमाचल प्रदेश सरकार और विश्व बैंक ने क्या किया दोस्तों, तीनों ने हस्ताक्षर किए। पूछ सकता है दोस्तों कि बताइए HP state road transformation project में किस किस ने हस्ताक्षर किए, तो भारत सरकार तो होगी, हिमाचल प्रदेश सरकार भी है और साथ में कौन है, विश्व बैंक की भी है।
दोस्तों, यह परियोजना क्या करेगी? राज्य सड़क नेटवर्क स्थिति में क्या करेगी? सुधार, सुरक्षा, लचीलापन और इंजीनियर के मानक सुधारों हेतु। दोस्तों, आजकल क्या होता है, सड़कें बनती हैं लेकिन बनने से पहले ही आपको पता होगा एक बरसात में वो उखड़ जाती हैं, तो इसलिए उनके क्या है, उनमें इंजीनियर के जो मानक जो होते हैं उनमें सुधार करेगी। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं दोस्तों। अगला, बीओआई ने सिग्नेचर वीजा डेबिट कार्ड जारी किया। बीओआई बैंक ऑफ इंडिया ने सिग्नेचर वीजा डेबिट कार्ड क्या किया दोस्तों, जारी किया। बैंक ऑफ इंडिया ने 155 स्थापना दिवस के अवसर पर, दोस्तों बैंक ऑफ इंडिया को स्थापित हुए कितने साल हो गए? एक सौ, सॉरी, एक सौ पंद्रह साल, माफी चाहता हूं, 115 साल क्या हो गए, हो गए स्थापित हुए। सिग्नेचर वीजा डेबिट कार्ड नामक international contactless debit card launch किया। दोस्तों ये इंटरनेशनल होगा। इसे उच्च निवल मूल्य वाले व्यक्तियों के लिए लॉन्च किया गया है जो 10 लाख रुपए से अधिक की औसत तिमाही राशि जमा रखते हैं, यानी तीन, हर तीन महीने में 10 लाख से ज्यादा जिनका ट्रांजैक्शन हो जाता है उनके लिए ही ये सुविधा मिलेगी। इसमें पीओएस तथा ई कॉमर्स पर 5 लाख रुपए और एटीएम पर 1 लाख रुपए तक की खर्च सीमा के साथ धोखाधड़ी वाले लेन देन पर बीमा सुविधा भी होगी। दोस्तों क्या होगी? बीमा सुविधा भी। तो दोस्तों पूछ सकता है कि बीओआई ने क्या लॉन्च किया हाल ही में, तो signature Visa debit card loan जारी किया दोस्तों। कौन से स्थापना दिवस में? 115वें स्थापना दिवस के अवसर पर। क्लियर दोस्तों। और ये किसके लिए मिलेगा? जो हर तीन महीने में 10 लाख रुपए से अधिक का क्या कर देते हैं दोस्तों, लेन देन कर देते हैं अब बैंक से, उनके लिए ये सुविधा मिलेगी। क्लियर दोस्तों, यानी ये आम लोगों के लिए ये सुविधा कतई नहीं मिलने वाली है। क्लियर दोस्तों, अगला चलते हैं। वित्त मंत्री ने सरकारी बैंकों के डोर स्टेप बैंकिंग सेवा शुरू की। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, दोस्तों आपको पता है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने universal tel tel point call centre web portal mobile app के माध्यम से ग्राहकों को उनके दरवाजे पर बैंकिंग सेवाएँ प्रदान करने हेतु सरकारी बैंकों की डोर स्टेप बैंकिंग सेवा शुरू की गई।
तो दोस्तों पूछ सकता है कि हाल ही में निर्मला सीतारमण ने कौन सी योजना शुरू की? तो कौन सी डोर स्टेप बैंकिंग सेवा शुरू की। यह सेवा प्रदान करने के लिए चयनित सेवाओं प्रदाताओं द्वारा देश भर में सौ से अधिक केंद्रों के प्रतिनिधित्व तैयार किए जाएँगे। ग्राहक ऑनलाइन बैंकिंग चैनलों के माध्यम से अपने सेवा के अनुरोध पर नजर रख सकेंगे। क्लियर दोस्तों? तो निर्मला सीतारमण जी ने क्या लॉन्च किया वो पूछ सकता है। तो कॉल सेंटर, वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप के माध्यम से क्या किया दोस्तों, कौन सी डोर स्टेप बैंकिंग सेवा शुरू की गई। क्लियर दोस्तों? और पूछ सकता है इससे सवाल कि बताइए हमारे वित्त मंत्री कौन है, तो निर्मला सीतारमण जी और वित्त राज्य मंत्री जी हैं जो दोस्तों अनुराग ठाकुर जी हैं। क्लियर दोस्तों? आगे चलते हैं। एडीबी ने दिल्ली मेरठ आरआरटीएस कॉरिडोर हेतु भारत के साथ ऋण समझौता किया। एडीबी ने दिल्ली मेरठ, दिल्ली से मेरठ जो है आरआरटीएस कॉरिडोर हेतु भारत के साथ क्या किया दोस्तों, ऋण समझौता किया। क्लियर दोस्तों? एशियाई विकास बैंक एडीबी की फुल फॉर्म देख लो दोस्तों। एशियाई विकास बैंक ने एक आधुनिक हाई स्पीड 82 किलोमीटर लंबे Delhi Meerut regional rapid trans transit system RRTS corridor निर्माण हेतु भारत सरकार के साथ 500 मिलियन डॉलर ऋण समझौते पर क्या किए, हस्ताक्षर किए। ये 500 मिलियन डॉलर ऋण अगस्त 2020 के उद्यम हेतु एडीबी द्वारा अनुमोदित एक बिलियन डॉलर का ऋण पहली किस्त है। क्लियर दोस्तों? तो दिल्ली मेरठ के बीच कौन सा है कॉरिडोर पर किसने किया दोस्तों समझौते, ऋण समझौते किए भारत के साथ एशियाई विकास बैंक ने। क्लियर दोस्तों? आगे कह रहा है कि आरआरटीएस की, आरआरटीएस की फुल फॉर्म क्या होगी दोस्तों, तो regional rapid transit system corridor. Clear दोस्तों? ये आरआरटीएस की क्या है, फुल फॉर्म है। क्लियर दोस्तों? आगे चलते हैं अगला। एआईएम ने Atmanirbhar Bharat A R I S E A N I C पहल क्या की, शुरू की। नीति आयोग ने अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग ने क्या दोस्तों, Atal innovation mission A I M की फुल फॉर्म दोस्तों याद कर लो आप, अटल इनोवेशन मिशन। दोस्तों एक ए आई I am भी होता है, वो नहीं, ए I am है। क्लियर? भारतीय एम एस एम ई दोस्तों एमएसएमई के जो उद्योग हैं उनके लिए ये सुविधा है। और स्टार्टअप को नवाचार प्रोत्साहन हेतु Atmanirbhar Bharat A R I S E Atal new India challenge launch किया। क्लियर? ये एम एस एम ई और स्टार्टअप को 50 लाख रुपए तक की धनराशि प्रदान करके अनुसंधान आधारित नवाचार का समर्थन करेगा। तो कितने लाख का लोन देगा दोस्तों ये? 50 लाख रुपए तक की धनराशि का क्या देगा? लॉन्च। इससे दोस्तों स्टार्टअप या एमएसएमई, एमएसएमई यानी नए उद्योगपति जो होंगे उनके लिए बहुत ही सहूलियत प्रदान करेगा। इसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, इसरो, रक्षा मंत्रालय, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय में है अधिक महत्वता दी जाएगी। क्लियर दोस्तों, अगला चलते हैं दोस्तों। हाँ तो दोस्तों आगे देखते हैं। कर्मचारी भविष्य निधि के केंद्रीय न्यायी बोर्ड दो सौ सत्ताईसवीं बैठक हुई। श्रम एवं रोजगार मंत्री संतोष कुमार गंगवार ने कर्मचारी भविष्य निधि के केंद्रीय न्यायिक बोर्ड की दो सौ सत्ताईसवीं बैठक की अध्यक्षता की। तो दोस्तों यहाँ से हमारा सवाल बनता है कि श्रम एवं रोजगार मंत्री कौन है? संतोष कुमार गंगवार। कभी कभी वो पूछ लेता है, बताइए वर्तमान में श्रम एवं रोजगार मंत्री का क्या नाम है, वो करंट में पूछ लेता है, तो आपका क्या होगा? संतोष कुमार गंगवार। और बैठक कौन सी हुई? दो सौ सत्ताईसवीं बैठक हुई और इसकी उन्होंने क्या की? अध्यक्षता की। ठीक है दोस्तों, कर्मचारी भविष्य निधि तथा विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन, वो पूछ लेता है दोस्तों कि कर्मचारी भविष्य निधि एवं विविध प्रावधान अधिनियम कौन सा है, तो उन्नीस सौ बावन के तहत अर्ध न्यायिक मामलों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अपनी पसंद व सुदूर स्थान पर सुनवाई के लिए वर्चुअल सुनवाई की सुविधा शुरू की गई। पहले दोस्तों क्या होता था, इनकी नियत स्थान पर सुनवाई होती थी, लेकिन अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आपके मनपसंद के स्थान पर क्या हो जाएगी, सुनवाई हो सकती है। क्लियर दोस्तों, अब आगे चलते हैं दोस्तों। हमारा अगला, परिवहन मंत्रालय ने समुद्री क्षेत्र में विवादों के लॉन्च हेतु, विवादों के निपटारे हेतु S A S A R O D port launch किया। दोस्तों परिवहन मंत्रालय ने क्या समुद्री क्षेत्रों में जो विवाद होते हैं उनको निपटारे के लिए क्या किया, S A R O D port launch किया। पूछ लेगा दोस्तों कि बताइए, हाल ही में बताइए वर्तमान में समुद्री क्षेत्र के विवादों के निपटारे हेतु कौन सा पोर्ट लॉन्च किया, तो आपका उत्तर क्या होगा, S A R O D port launch किया।
केंद्रीय पोत परिवहन एवं राज्य मंत्री मनसुख मंडाविया, दोस्तों ये पूछ सकता है कि बताइए केंद्रीय पोत परिवहन राज्य मंत्री कौन है, तो आपका जवाब क्या होगा? मनसुख मंडाविया ने S A R O D port launch किया। और इसकी अगर फुल फॉर्म पूछे तो दोस्तों क्या है? Society for equitable redressal of dispute port virtually launch किया। वर्चुअली यानी वीडियो कॉन्फ्रेंस के लिए। यह एक विवाद निवारण तंत्र है जिसमें समुद्री क्षेत्र की हेतु न्यायकर्ता के रूप में तकनीकी विशेषज्ञ होंगे। यह किफायती और निष्पक्ष एवं संपूर्ण तरीके से समय पर विवाद का समाधान करेगा दोस्तों। तो यहाँ से दो सवाल आपके पूछ सकते हैं, तीन सवाल बनते हैं। एक तो हाल ही में कौन सा पोर्ट लॉन्च किया समुद्री विवाद निपटारे के लिए? S A R O D port launch किया। दूसरा केंद्रीय राज्य मंत्री कौन है? मनसुख मंडाविया। तीसरा दोस्तों इसकी फुल फॉर्म पूछे तो society for affordable redressal of dispute port है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। अगली, उपराष्ट्रपति the state of young child in India ने रिपोर्ट जारी की। जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं दोस्तों, उन्होंने क्या किया? The state of young childs in India की रिपोर्ट क्या की? जारी। उपराष्ट्रपति दोस्तों पूछ सकता है तो हमारे वेंकैया नायडू उपराष्ट्रपति हैं और उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के क्या होते हैं? सभापति भी होते हैं। क्लियर दोस्तों, the state of young child in India report जारी की, जो भारत में आरंभिक बाल विकास से संबंधित चुनौतियों के व्यापक विवरण का काम करेगी। इसे मोबाइल क्रैच द्वारा लॉन्च किया गया। किस द्वारा? मोबाइल क्रैच द्वारा लॉन्च किया। रिपोर्ट के अनुसार भारत में छह वर्ष से कम आयु के एक सौ उनसठ बिलियन बच्चों में से 21 परसेंट अल्पपोषित, 26 सॉरी 36 परसेंट दुबले पतले व 38 परसेंट संपूर्ण टीकाकरण नहीं मिलता दोस्तों। तो उसको उन सुविधाओं को उन सॉरी उन परेशानियों को निपटारा करने के लिए उपराष्ट्रपति जो वेंकैया नायडू हैं, वेंकैया नायडू हैं, उन्होंने क्या किया? The state of young child in India report जारी की है दोस्तों। क्लियर है? तो हमारे यहाँ से तीन कुछ सवाल बनते हैं, उनके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। हमारे उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू, उन्होंने कौन सी लॉन्च की report? The state of young child in India. तो दोस्तों इससे पूछ लेता है, इसके अनुसार पूछ भी सकता है कि बताइए भारत में जो छह से कम आयु के बच्चे हैं जो कुपोषित हैं उनमें कितने बच्चे क्या हैं? तो टोटल बच्चे वन फिफ्टी नाइन मिलियन बच्चे हैं, जिनमें से 21 परसेंट अल्पपोषित हैं, 36 परसेंट दुबले पतले हैं और 38 परसेंट जिनको टीका, संपूर्ण टीका नहीं मिलता, ऐसे बच्चे हैं। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। आगे कह रहा है रेडियो एस्ट्रोनॉमी के अग्रदूत गोविंद स्वरूप का निधन। दोस्तों पूछ लेता है कि हाल ही में बताइए, हस्तियों में के निधन के सवाल आ जाते हैं, तो बताइए हाल ही में रेडियो जो है एस्ट्रोनॉमी के अग्रदूत कौन थे जिनका हाल ही में निधन हुआ, तो आपका आंसर क्या होगा? गोविंद स्वरूप। क्लियर दोस्तों। प्रसिद्ध वैज्ञानिक और रेडियो एस्ट्रोनॉमर गोविंद स्वरूप 91 वर्ष की उम्र में बीमारी के कारण निधन हुआ। और दोस्तों हाल ही में एक और हस्ती हैं हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, वो उनकी भी मृत्यु हुई है, वो भी आपको ध्यान में रखनी है। इंडियन रेडियो एस्ट्रोनॉमी के जनक उन्हें माना जाता है। वह Tata Institute of Fundamental Research National Centre of Radio Astrophysics के संस्थापक सदस्य एवं निदेशक थे। वह उट्टी रेडियो टेलीस्कोप और जॉइंट मेट्रेवेव रेडियो में भी कार्य करते थे। क्लियर दोस्तों, तो हमारा यहाँ से सवाल बनता है कि बताइए रेडियो एस्ट्रोनॉमी के अग्रदूत कौन थे, तो गोविंद स्वरूप। और उन्होंने क्या माना जाता, रेडियो एस्ट्रोनॉमी का जनक भी माना जाता है इंडियन का। ठीक है दोस्तों, कितने वर्ष की उम्र में, 91 की उम्र में उनका क्या हुआ, निधन हुआ है दोस्तों। क्लियर है। और वह Tata Institute of Fundamental Research के National Centre of Radio Astrophysics के संस्थापक सदस्य व निदेशक भी थे। तो इससे भी सवाल पूछा जा सकता है कि वो किस किस संस्थापक सदस्य और निदेशक थे, तो आप उसका जवाब दे दें। क्लियर दोस्तों, अब आगे चलते हैं। कृषि मंत्री ने, कृषि मंत्री हैं जो हमारे, ने भारतीय कृषि पर वेबिनार का उद्घाटन किया। केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने भारतीय कृषि एवं नल उपयोग दक्षता के सूक्ष्म सिंचाई क्षेत्र को बढ़ाने पर वेबिनार उद्घाटन किया। वेबिनार का, सॉरी वेबिनार नहीं है ये दोस्तों, सेमिनार है, यहाँ गलत टाइप हो गया है तो इसको सेमिनार समझना है आपको। सेमिनार का उद्घाटन किया है। सेमिनार के आयोजन में, आयोजन कृषि मंत्री के, कृषि मंत्रालय के कृषि सहकारिता एवं किसान संगठन, किसान कल्याण विभाग द्वारा किया गया है।
इसमें भारत सरकार, राज्य सरकार, क्रियान्वयन एजेंसी एनसीपीएएच के विभिन्न सरकारी विभागों के सौ से अधिक प्रतिभागियों ने भाग लिया। तो क्लियर दोस्तों, यहाँ से आपका सवाल बनता है कि कृषि मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। क्लियर दोस्तों, पूछ सकता है हाल ही में बताइए कृषि मंत्री कौन है वर्तमान में, तो आपका जवाब होगा नरेंद्र सिंह तोमर। उन्होंने क्या किया दोस्तों, भारतीय कृषि में जल उपयोग दक्षता एवं सूक्ष्म सिंचाई के क्षेत्र को बढ़ाने पर सेमिनार का क्या किया है, उद्घाटन किया। दोस्तों क्लियर है। आगे इसमें भाग लेने वाले कौन कौन थे? भारत सरकार, राज्य सरकार और क्रियान्वयन एजेंसी एनसीपीएएच और सरकारी विभागों के सौ से अधिक प्रतिभागियों ने भाग लिया। क्लियर दोस्तों, इसमें भाग लेने वाले भी पूछ सकता है कि बताइए किस किस ने भाग लिया। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। क्रिसिल ने एफ वाई ट्वेंटी वन हेतु भारत की जीडीपी में नाइन परसेंट संकुचन का अनुमान लगाया। क्रिसिल रेटिंग एजेंसी जो क्या है, जीडीपी पर क्या करती है, अपनी रिपोर्ट देती है, ने वित्त मंत्रालय 2020-21 में भारत की जीडीपी को 9 परसेंट संकुचित यानी कम होने का अनुमान लगाया है। जैसा कि आप जानते हैं कोरोना काल में सभी देशों की जीडीपी गिरी है, भारत की भी गिरी है। एजेंसी ने कोविड नाइन्टीन अनिश्चितता और सरकार के से पर्याप्त वित्तीय सहायता की कमी के कारण पिछले संकुचन के पूर्वानुमान को पांच परसेंट से संशोधित किया है। पहले यह अनुमान कितना था दोस्तों, पांच परसेंट था, लेकिन अब कितना हो गया है, नाइन परसेंट हो गया। संशोधन पहली तिमाही में नौ परसेंट जीडीपी गिरावट का परिणाम भी था और दूसरी में इसके बारह परसेंट गिरने की उम्मीद है दोस्तों। क्लियर दोस्तों, पहले कितना था दोस्तों, पांच परसेंट था, लेकिन अब कितना अनुमान कर दिया, नौ परसेंट, और पिछले कितना गिरा था, बारह परसेंट गिरने की उम्मीद इसमें है दोस्तों। आगे चलते हैं। हरियाणा में ने यूजी पाठ्यक्रमों हेतु ऑनलाइन प्रवेश प्लेटफॉर्म लॉन्च किया। क्लियर दोस्तों, यूजी का मतलब होता है दोस्तों अंडर ग्रेजुएट। हरियाणा के मुख्यमंत्री मोहनलाल खट्टर ने वर्ष 2020-21 हेतु सरकार की सहायता प्राप्त और स्वयं स्वयं वित्त पोषित कॉलेज जो एवं पूर्व स्नातक स्नातक पूर्व स्नातक कहा जाता है दोस्तों, यूजी अंडर ग्रेजुएट कार्यक्रम में प्रवेश हेतु ऑनलाइन पंजीकरण पोर्टल लॉन्च किया है। कोविड नाइन्टीन के बीच में प्रवेश परीक्षा प्रवेश प्रक्रिया को पूरा करने हेतु पोर्टल लॉन्च किया है दोस्तों। प्रवेश संबंधी समस्या समाधान शैक्षणिक व्हाट्सएप चैट बोट आपका मित्र भी लॉन्च किया है। क्लियर दोस्तों, तो आप पूछ सकता है कि हरियाणा में बताइए वर्तमान में कौन सा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, तो यूजी पाठ्यक्रम के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है और हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं जो दोस्तों मनोहर लाल खट्टर हैं। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। इससे दोस्तों क्या होगा, ऑनलाइन पंजीकरण हो सकता है। और व्हाट्सएप चैट वेब कौन सा लॉन्च किया है, आपका मित्र लॉन्च किया है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। भारत और जापान ने सशस्त्र बल आपूर्ति और सेवा समझौता किया है। दोस्तों हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है क्योंकि इंटरनेशनल न्यूज से जुड़ा हुआ है। और अभी तो आपको देखो सीमा विवाद चल रहा है चीन के साथ, तो ये समझौता बहुत ही अच्छा एक देश को आगे बढ़ाने के लिए और इम्पोर्टेंट भी है। भारत और जापान ने भारत सशस्त्र बलों और जापान आत्मरक्षकों आत्मरक्षा बलों के बीच reciprocal provision of supply and services हेतु एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। समझौते पर रक्षा सचिव अजय कुमार ने जापान राजदूत सुजुकी सतोशी ने हस्ताक्षर किए। दोस्तों इस समझौते पर किस किस के हस्ताक्षर हुए? भारत की तरफ से अजय कुमार और जापान के राजदूत सुजुकी सातोशी ने हस्ताक्षर किए। ये द्विपक्षीय गतिविधियां संयुक्त राष्ट्र संघ अभियानों, मानवीय राष्ट्रीय राहत एवं अन्य पारंपरिक अन्य पारंपरिक समुदित गतिविधियों के साथ दोनों राष्ट्रों को सशस्त्र बलों के बीच सुदृढ़ बनाने के लिए दोस्तों ये क्या किया है, समझौता किया है। क्लियर दोस्तों, तो पूछ सकता है कि बताइए हाल ही में किसके किन किन भारत का किस देश के साथ सशस्त्र समझौता हुआ है, तो आप कह सकते हो सशस्त्र, तो आप जापान का नाम लोगे। और देखिए दोस्तों क्लियर है। आगे इसमें पूछ सकता है कि भारत की तरफ से किसने हस्ताक्षर किए, तो अजय कुमार और जापान की तरफ से सुजुकी सतोशी। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। अगला हमारा है भारत और फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के बीच त्रिपक्षीय वार्ता आयोजित। क्लियर दोस्तों, भारत प्रशांत क्षेत्र सहयोग बढ़ाने के लिए पहली भारत फ्रांस ऑस्ट्रेलिया त्रिपक्षीय वार्ता वर्चुअली आयोजित की गई। इसकी अध्यक्षता विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला, यूरोप के विदेश कार्य के फ्रांसीसी मंत्री दोस्तों फ्रैंको इस डेलेट्रे और ऑस्ट्रेलिया के विदेश विभाग के कार्य के सचिव फ्रांसिस एल्डसन ने की। तो दोस्तों इसमें मरीन ग्लोबल कॉमन्स क्षेत्रीय संगठनों और क्षेत्रीय वैश्विक बहुद्वीपीय संस्थानों को से चुनौतियों तथा उनसे जो भी मिलता है चुनौती के साथ साथ जो भी और समस्याएँ आती हैं अन्य देशों से, उनसे निपटने के लिए ये आयोजित की गई। तो दोस्तों आपसे पूछ सकता है कि त्रिपक्षीय वार्ता किस किस के बीच हुई अभी हाल ही में, तो भारत, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुई है। क्लियर दोस्तों, इसमें भारत की तरफ से अध्यक्षता किसने की, तो हर्षवर्धन श्रृंगला ने इसकी क्या की दोस्तों, अध्यक्षता की है। क्लियर दोस्तों, अब आगे चलते हैं दोस्तों। तेलुगु अभिनेता जयप्रकाश रेड्डी का गुंटूर में निधन। दोस्तों बहुत ही फेमस अभिनेता हैं ये और कॉमेडियन नेता माने जाते हैं और आपने इनको कई पिक्चरों में भी देखा होगा साउथ इंडियन की में। तो दोस्तों इनका हाल ही में निधन हो गया। बहुमत बहुमुखी प्रतिभावान अभिनेता जयप्रकाश रेड्डी 74 वर्षीय, यानी चौहत्तर वर्ष की उम्र में इनका आंध्र प्रदेश के गुंटूर में उनके निवास पर हृदय गति रुकने के कारण निधन हो गया था। उन्हें सिनेमा और थिएटर में खलनायक और हास्य किरदारों के रूप में जाना जाता है। दोस्तों आपको पता ही होगा कई बार इन्होंने खलनायक का रोल भी किया है, पुलिस वाले का भी, कॉमेडियन का रोल भी किया गया है। तो आपने देखा होगा कई बार बहुत ही इनको हंसाते थे ये लोगों को। उनका एक जो साउथ की सिनेमा है, तेलुगु सिनेमा, उनमें इनका बहुत ही सहयोग रहा है। वह प्रेमी चुकंदम राव, समर सिम्हा रेड्डी, नरसिम्हा राय नायडू और अन्य फिल्मों के खलनायक के किरदार भी दिखाए गए। अब उन्हें नब्बू बास्तेनम निनोनता किक और कई फिल्में में इनका क्या चल रहा था दोस्तों, कर, काम चल रहा था, लेकिन उससे पहले इनका क्या हो गया दोस्तों, निधन हो गया। क्लियर दोस्तों, तो पूछ सकता है हाल ही में तेलुगु कौन के कौन से अभिनेता का निधन हुआ है, तो आपका आंसर क्या होगा, जयप्रकाश रेड्डी का। और कहाँ निधन हुआ है दोस्तों, गुंटूर में इनका निधन हुआ है। कहाँ हुआ है दोस्तों इनका निधन, गुंटूर में। गुंटूर में 74 वर्ष की आयु में इनका क्या हुआ है, निधन हुआ है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। अगला है, कर्नाटक ने भारत की पहली इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस की सेवा शुरू की। कर्नाटक में के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने गंभीर कोविड 19 रोगियों को ले जाने हेतु बेंगलोर में भारत की पहली इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस का उद्घाटन किया है। क्लियर दोस्तों, international critical air transport team I C A T T I C A T T H A L airport एवं एविएशन टेक्नोलॉजी कंपनी क्वाथी क्वायाथी के सहयोग से संचालित करेगी। यह आपातकाल चिकित्सा स्थिति हेतु सेवाएं प्रदान करने हेतु दक्षिण भारत की पहली एयर एम्बुलेंस है। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये दक्षिण भारत की पहली एयर एम्बुलेंस है, इसलिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बनता है। तो पूछ सकता है कि कर्नाटक में भारत की पहली इंटीग्रेटेड एम्बुलेंस सेवा शुरू की गई। तो पूछ सकता है कि इंटीग्रेटेड एयर एंबुलेंस की सेवा सर्व, सर्वप्रथम भारत में कहाँ शुरू की गई? तो आपका जवाब होगा कर्नाटक। और कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है? बी एस येदियुरप्पा ने। किसने? बी एस येदियुरप्पा ने ये क्या की? लॉन्च की। आगे दोस्तों इसमें पूछ सकता है कि बताइए किस किस के सहयोग से ये चलेगी? तो international critical air transport team I C A T T H A L airport aviation technology company क्वाथी के सहयोग से क्या की जाएगी? ये संचालित की जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ सकता है दोस्तों, आपको याद रखना है। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना शुरू करेंगे, सॉरी मत्स्य संपदा योजना, माफी चाहता हूं, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना क्या करेंगे? शुरू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मत्स्य पालन क्षेत्र में हेतु प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा संपदा योजना डिजिटल रूप से शुरू करेंगे। ई गोपाला ऐप भी लॉन्च करेंगे, जो सीधे तौर पर किसानों के उपयोग हेतु व्यापक नस्ल सुधार विपणन स्थान पर और सूचना पोर्टल है। P M S P M M S Y पांच वर्ष हेतु दो सॉरी बीस हजार पचास करोड़ रुपए के रूप में निवेश के साथ साथ मत्स्य पालन क्षेत्र हेतु एक प्रमुख योजना है। क्लियर दोस्तों। अन्य पहल भी है दोस्तों, बिहार सीता बिहार के सीतामढ़ी में फिश व फ्रूट बैंक की क्या की जाएगी दोस्तों? स्थापना की जाएगी। क्लियर दोस्तों। तो पूछ सकता है कि हाल ही में बताइए प्रधानमंत्री ने कौन सी योजना शुरू की, तो आपका क्या होगा? मत्स्य संपदा योजना शुरू की दोस्तों। और इसके साथ साथ कौन सा ऐप लॉन्च किया जाएगा? ई गोपाला। और ये किसके लिए दोस्तों? किसानों के लिए लॉन्च किया जाएगा। क्लियर है। P M M S Y के कितने पांच वर्ष हेतु कितने दोस्तों? बीस हजार पचास करोड़ रुपए का निवेश दोस्तों। ये भी पूछ सकता है, बताइए कितने रुपए का निवेश, तो क्या होगा दोस्तों? पचास दो हजार सॉरी बीस हजार पचास करोड़। ठीक है दोस्तों। तो P M M S Y की फुल फॉर्म होती है दोस्तों प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। क्लियर दोस्तों, क्या है? प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। परेश रावल को राष्ट्रीय नाट्य विश्वविद्यालय का अध्यक्ष नियुक्त किया गया दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट न्यूज है आपके लिए।
कैबिनेट ने I N V I T के माध्यम से पावर ग्रिड संपत्ति मुद्रीकरण को मंजूरी दी। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति ने I N V I T के माध्यम से power grid corporation of India limited P G C I L की सहायक कंपनी की संपत्ति मुद्रीकरण की मंजूरी दी। विशेष प्रयोजन, इसका विशेष प्रयोजन देख लीजिए दोस्तों क्या है। वाहन S P में रखी अपनी tariff based competitive bidding TBCB संपत्तियों के मुद्रीकरण का दायित्व लेने हेतु अनुमोदन को मंजूरी दी गई। यह दीर्घकालीन किफायती वित्त सुविधा हेतु सॉवरेन वेल्थ फंड सहित घरेलू और वैश्विक दोनों निवेशों को क्या करेगी, बढ़ा, बढ़ावा देगी दोस्तों। तो ये है क्या, पावर ग्रिड योजना। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। डीआरडीओ ने P seven heavy drop system विकसित किया। पीआर डीआरडीओ ने क्या किया दोस्तों, P seven heavy drop system. अब देखिए दोस्तों, इसके बारे में विस्तृत जानकारी लेते हैं, क्या है ये। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने P seven heavy drop system विकसित किया, जो I L seventy six विमानों से सात टन वजनी श्रेणी के सैन्य भंडारों की पैराड्रॉपिंग को सक्षम होगा। ठीक है दोस्तों, आगे प्रणाली में एक धातु, एल्युमिनियम और चांदी संरचना, प्लेटफॉर्म और विशेष मल्टी स्टेड पैराशूट सिस्टम है, जिसे, जिसमें पाँच प्रमुख कैनोपी। अब देखिए पाँच कैनोपी, उसमें देखिए पहला फाइव पैराशूट, दो सहायक पैराशूट, ठीक है, और एक एक्सट्रैक्टर पैराशूट शामिल है। इसे भारतीय थल सेना में क्या किया दोस्तों, शामिल किया गया है। क्लियर दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपको यहाँ से। क्लियर है, तो आप पूछ सकता है, बताइए डीआरडीओ ने हाल ही में कौन सा सिस्टम विकसित किया, तो आपका जवाब क्या होगा, P seven heavy drop system विकसित किया है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। वित्त मंत्री ने, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी हैं, E A S E two point zero index परिणाम घोषित किए। क्लियर दोस्तों, अब लेते हैं इसके बारे में विस्तृत जानकारी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने ई ए एस ई एजेंडा के तहत E A S E zero index परिणाम जारी किए। क्लियर दोस्तों, ई जीरो के तो क्या कर दिए परिणाम, टू पॉइंट जीरो के दोस्तों, टू पॉइंट जीरो के क्या कर दिए परिणाम जारी कर दिए। ये जीरो नहीं है दोस्तों, टू पॉइंट जीरो है। सरकारी बैंक पीएसबी ने ई ए एस ई टू पॉइंट जीरो सुधार एजेंडों की शुरुआत के बाद अच्छा प्रदर्शन किया और टू यानी सेकंड जो है ई ए एस ई पहले के मुकाबले 100 में से सड़सठ पॉइंट सात अंक हासिल किए। सड़सठ पॉइंट चार अंक क्या किए दोस्तों? हासिल। क्लियर है? E A S E two point zero index परिणामों में शीर्ष bank bank of Baroda, S B I और भूतपूर्व Oriental Bank of Commerce. Clear दोस्तों, ये क्या शामिल है। ठीक है, आगे चलते हैं दोस्तों अगली न्यूज पे। आईसीआई आईसीआईसीआई ने बैंक है जो, उसने क्या किया दोस्तों, स्टार्टअप और उद्यमियों हेतु आई स्टार्टअप 2.0 लॉन्च किया। यानी नए स्टार्टअप के लिए क्या किया है, आई स्टार्टअप 2.0। तो पूछ सकता है कि बताइए हाल ही में आई आई सी आई सी आई बैंक ने क्या लॉन्च किया, तो आप उनने जो नए उद्यमी और स्टार्टअप है उनके लिए तो आप कह सकते हो कि आई स्टार्टअप 2.0 क्या किया है, लॉन्च किया है। आईसीआईसी बैंक ने स्टार्टअप और उद्यमियों और बैंकों की जरूरत की जरूरतों की आपूर्ति हेतु आई स्टार्टअप 2.0 लॉन्च किया है। यह एक स्टार्टअप चालू बैंक खाता है जिसे तीन वेरिएंट प्लेटिनियम, गोल्ड और सिल्वर के साथ व्यवसाय निगमीकरण के 10 साल के भीतर खोला जा सकता है। यह 150 से अधिक सेवाओं के साथ इंस्टा विज से विज मोबाइल एप्लीकेशन को एक्सेस देगा। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं अगली न्यूज पे। अगला है एप्पल का पहला फ्लोटिंग स्टोर सिंगापुर में लॉन्च होगा। कहाँ लॉन्च होगा दोस्तों? सिंगापुर में। तो इसके बारे में विस्तृत जानकारी, एप्पल ने अपना पहला फ्लोटिंग स्टोर सिंगापुर में खोलने जा रही है। एप्पल का फ्लोटिंग स्टोर सिंगापुर के मरीना बे स्टैंड रिसोर्ट में होगा। तो दोस्तों पूछ सकता है कि सिंगापुर में कहाँ है, तो आप क्या उत्तर होगा, मरीना बे स्टेट्स रिसोर्ट्स में होगा। यह सिंगापुर में एप्पल का तीसरा खुदरा स्टोर होगा। सिंगापुर में कौन सा होगा दोस्तों? थर्ड, तीसरा होगा। यह स्टोर गोलाकार कांच का गुम्बदाकार ढांचा है जो पूरी तरह स्वयं पर स्वयं पर टिका है और कांच के 114 टुकड़ों से बना है, जो रचनात्मक संयोजन केवल 10 संकीर्ण। यानी दोस्तों कह सकते हैं ये कांच का बना है और बहुत ही सुंदर इसको गोलाकार स्तूप तरीके से जैसे होता है उस तरीके से इसको बनाया जाएगा, बहुत ही सुंदर तरीके से। और ये दोस्तों पानी में बनाया गया है, आपको विशेष जानकारी दे दूं, ये पानी के ऊपर तैरता हुआ बनाया गया है। क्लियर दोस्तों। और ये सिंगापुर का तीसरा है, यानी सिंगापुर में पहले भी एप्पल के कितने दो स्टोर हैं। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं।
C P sorry C I P E T Bhagalpur और वाराणसी में कौशल केंद्र स्थापित करेगी। तो पूछ सकता है दोस्तों सवाल कि हाल ही में बताइए सी आई पी ई टी ने कहाँ कौशल केंद्र स्थापित करना के निर्णय लिया है? तो आपका उत्तर होगा भागलपुर और वाराणसी। केंद्रीय रसायन उर्वरक मंत्रालय के अंतर्गत Central Institute of Petroleum Engineering and Technology, ठीक है दोस्तों, सी अगर आपसे सी I P E T की फुल फॉर्म भी पूछे तो आप क्या बताओगे दोस्तों? Central Institute of Petrochemicals Engineering and Technology Bhagalpur, ये दोस्तों बिहार में और वाराणसी आप जानते हो उत्तर प्रदेश में, जहाँ से अभी हाल ही में आप को पता ही होगा कि नरेंद्र मोदी जी वहाँ से सांसद भी हैं। क्लियर है। दो कौशल एवं तकनीकी सहायता केंद्र सी एस टी एस स्थापित करेगा। केंद्र पेट्रोलियम और संबंध उद्योगों को लाभकारी रोजगार हेतु डिप्लोमा और कौशल विकास कार्यक्रमों के माध्यम से प्रति वर्ष सौ युवाओं को क्या करेगा दोस्तों? प्रशिक्षित करेगा। और यह दोस्तों नए और मौजूदा उद्योगों के विकास में भी मदद करेगा। यानी एक तो ये युवाओं को क्या करेगा, नए उद्योग विकास करने के लिए, उनके कौशल को डेवलप करने के लिए प्रशिक्षित करेगा प्रतिवर्ष सौ युवाओं को। और उसके साथ साथ जो नए उद्योग है उनको भी क्या करेगा, विकास में मदद करेगा। क्लियर दोस्तों? और जो पुराने पहले से ही मौजूद है उनमें भी क्या करेगा, विकास में उनको बढ़ाने में मदद करेगा। क्लियर दोस्तों? अगला चलते हैं। फिच फिच रेटिंग द्वारा एफ बाई ट्वेंटी वन में भारतीय अर्थव्यवस्था के 10.5 तक संकुचित हो चुकी है दोस्तों। अब देखिए, फिच रेटिंग्स ने ग्लोबल आउटलुक जीईओ, तो जीईओ की फुल फॉर्म हो जाएगी दोस्तों ग्लोबल ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक की अपनी सितंबर अपडेट जारी की, जिसमें वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी में तेज गिरावट दर्शाई गई है। इसने भारत के मुकाबले सकल घरेलू उत्पाद में पाँच परसेंट तक संकुचन संकुचित होने का अनुमान लगाया है। ठीक है दोस्तों, तो यह है कि जून में जारी ग्लोबल आउटलुक इकोनॉमिक ने वर्तमान वित्तीय वर्ष 2020-21 हेतु जीडीपी में लगभग कितने पाँच परसेंट संकुचित होने का क्या लगाया दोस्तों, अनुमान लगाया है। क्लियर दोस्तों? तो ये बहुत ही बेकार खबर है हमारे लिए कि हमारी जीडीपी गिरे। किसी भी देश की जीडीपी गिरती है तो वहाँ मंदी आती है और अर्थव्यवस्था में काफ़ी गिरावट मिलने को मिलती है और रोजगार की काफ़ी समस्या होती है और बहुत सारी समस्या होती है जीडीपी गिरने से। जीडीपी कभी भी देश की ना गिरे यही होना चाहिए, लेकिन वर्तमान में तो कोरोना को देखते हुए बहुत ज़्यादा जीडीपी गिरी हुई है। क्लियर दोस्तों?
आगे चलते हैं। आरबीआई ने Aditya Birla Idea payment payments bank द्वारा का परिचालन क्या किया है, बंद कर दिया। दोस्तों ये बहुत आपके लिए बहुत ही ध्यान रखने वाली खबर है कि आरबीआई ने जो है आदित्य बिरला ने पेमेंट्स बैंक जो चालू किया था उसको क्या किया, बंद कर दिया है। तो अपना आप ख्याल रखें, क्योंकि आरबीआई जिससे मंजूरी नहीं देती उसकी सिक्योरिटी नहीं होती, इसलिए आप अपना अगर पैसा इसमें बैंक में लगा रखा है तो वो निकाल सकते हैं, क्योंकि आरबीआई की बिना मंजूरी के और वो सरकार की देखरेख में नहीं होती। क्लियर दोस्तों, आरबीआई ने 28 जुलाई 2020 को बैंकिंग विनिमय अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत Aditya Birla Idea payments bank A B I P bank का बैंकिंग परिचालन बंद किया। यह निर्णय व्यापार परिदृश्य में अप्रत्याशित वृद्धि के कारण लिया गया है, जिसमें जिसने नियामक फाइलिंग के अनुसार आर्थिक मॉडल को लाभकारी अलाभकारी बना दिया था। Aditya Birla Idea payments bank को अप्रैल 2017 में आरबीआई ने बैंकिंग लाइसेंस प्राप्त हुआ और 22 फरवरी 2018 को क्या किया था, कारोबार शुरू किया था। यानी 2017 को तो उसको लाइसेंस मिला था और 2018 में इसने अपना कारोबार शुरू किया, लेकिन अभी 2020 में इसको क्या कर दिया, आरबीआई ने बंद कर दिया, इसका लाइसेंस छीन लिया दोस्तों। क्लियर है? अब चलते हैं अगली न्यूज पे।
दोस्तों आगे चलते हैं। प्रसिद्ध अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की न्यायाधीश रूथ बेडर गिन्सबर्ग का निधन हो गया है। दोस्तों ये क्या है कि लिबरल और लीगल आइकन न्यायमूर्ति रूथ बेडर गिन्सबर्ग 87 वर्षीय वाशिंगटन डीसी अमेरिका में मेटास्टेटिक अग्नाशय कैंसर के कारण इनका निधन हुआ। तो दोस्तों आप पूछ सकता है कि बताइए हाल ही में अमेरिका के न्यायाधीश जो जिनका निधन हुआ है उनका नाम क्या है, तो आपका आंसर क्या होगा, रूथ बेडर गिन्सबर्ग। दोस्तों जैसे भारत का सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश होता है, उसी प्रकार अमेरिका की जो सर्वोच्च अदालत है सुप्रीम कोर्ट जिसे कह सकते हैं दोस्तों, उनके उनके न्यायाधीश का क्या हुई है, मृत्यु हुई है। और दोस्तों ये इनकी उम्र थी जो 87 वर्ष है। और तीसरी बात दोस्तों इनका क्या है कि नेचुरल डेथ नहीं है, इनके क्या है अग्नाशय में कैंसर था जिसके कारण इनकी क्या हुई है, मृत्यु हुई है। ठीक है, आगे चलिए। वह एक अमेरिकी विविधता विवेकता थी जिन्होंने अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट के सहयोगी न्यायाधीश के रूप में कार्य किया। क्लियर दोस्तों, तो ये भी याद रखना है कि वो क्या थी, एक सहयोगी न्यायाधीश थी, किसकी, अब अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट की। उन्हें उन्नीस सौ 1993 में थ्री में राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने विधिवेत्ता नियुक्त किया था। क्लियर दोस्तों? तो पूछ सकता है कि बताइए उनकी नियुक्ति किसने की, अगर पूछे तो आपका आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति बिल क्लिंटन। और उन्होंने मृत्यु 2020 में, ठीक है, उन्होंने 2020 तक अपनी मृत्यु तक क्या की, सेवा की, यानी ऑन ड्यूटी उनकी क्या दोस्तों मौत हुई है। ये भी एक विचारणीय विमर्श है कि 2020 में उनकी क्या है, ऑन ड्यूटी क्या हुई है, डेथ हुई है। क्लियर दोस्तों? आगे चलते हैं अगले। एसबीआई ने असम में महिला अम, महिला आत्मनिर्भरशी कार्यक्रम शुरू किया। <clears throat> क्या किया? एम ए ए कार्यक्रम चालू किया। ठीक है दोस्तों, तो एसबीआई बैंक ने स्वयं सहायता समूह, ठीक है दोस्तों, स्वयं सहायता समूह एसएचजी वित्त में वृद्धि हेतु महिला आत्मनिर्भर अचानी कार्यक्रम चालू किया। क्लियर दोस्तों, महिला आत्मनिर्भर कार्यक्रम शुरू किया। तो पूछ सकता है कि दोस्तों बताइए महिलाओं के लिए वर्तमान में एसबीआई ने कौन सा कार्य, कार्यक्रम चालू किया, तो आपका आंसर क्या होगा? महिला आत्मनिर्भर कार्यक्रम। दोस्तों इसकी शुरुआत कहाँ से की है? इसकी शुरुआत कहाँ से की है दोस्तों? आसाम से की गई है। इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? एसएचजी सदस्यों के साथ संबंधों को मजबूत करना है दोस्तों। उद्देश्य क्या है दोस्तों? एसएचजी जो के सदस्य हैं उनके साथ क्या करना है? संबंध मजबूत करना है। और महिला एसएचजी के लिए क्रेडिट लिंकेज बढ़ाकर एसएचजी सदस्यों की आत्मनिर्भरता और आर्थिक उत्थान है। क्लियर दोस्तों? तो क्या है इसका? महिलाओं की आत्मनिर्भर और और आर्थिक उत्थान, उत्थान इसका क्या है दोस्तों? उद्देश्य है। क्लियर दोस्तों? और दोस्तों इसमें आपको मैं बता दूं, यह आत्मनिर्भरता और आर्थिक उत्थान हेतु राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन एनआरआईएम असम द्वारा आयोजित है। क्लियर है दोस्तों? ये भी आपको पता होना चाहिए। क्लियर दोस्तों? ये किसके द्वारा आयोजित है? एनआरआईएम असम के द्वारा क्या है ये आयोजित है। क्लियर दोस्तों? तो यहां से आपसे कुछ भी पूछे आप बता दोगे कि बताइए एसबीआई जो है उसने कहाँ महिला आत्मनिर्भर कार्यक्रम चालू किया, तो आसाम में, या पूछ सकता है आसाम में बताइए एसबीआई ने वर्तमान में कौन सा कार्यक्रम चालू किया, तो महिला आत्मनिर्भर कार्यक्रम। क्लियर दोस्तों? अब आगे चलते हैं अगला।
केनरा बैंक, अब देखो एसबीआई के बाद कौन सी बैंक? केनरा। केनरा बैंक ने कौन सी पहल की शुरुआत की है उसके बारे में बात करते हैं। केनरा बैंक ने आई लीड 2.0 पहल की शुरू की। क्लियर दोस्तों, क्या किया केनरा बैंक ने? आई लीड 2.0 पहल की क्या की है? शुरुआत की है। क्लियर दोस्तों, अब इसके बारे में हम विस्तृत जानकारी लेते हैं। केनरा बैंक ने I lead 2.0 inspiring lead system version zero. Clear दोस्तों, इस आई लीड 2.0 की फुल फॉर्म दोस्तों अगर पूछ ले तो इंस्पायरिंग लीड सिस्टम वर्जन 2.0 नामक lead management system L M S launch किया है। दोस्तों आपसे पूछ सकता है L S L M S की फुल फॉर्म, तो आपका क्या होगा? Lead management system L M S की फुल फॉर्म होगी। कि ठीक है, पहल इसलिए शुरू की गई ताकि प्रत्येक ग्राहक को अपने स्थान, शहरी या ग्रामीण के निरपेक्ष अपनी बैंकिंग जरूरतों को पूरा कर सके। क्लियर दोस्तों, यानी शहर में या हो या ग्रामीण में हो तो निरपेक्ष यानी किसी भी पक्ष को बीच में, बिना किसी पक्ष को बीच में लिए वो अपनी बैंकिंग जरूरतों को क्या कर सके, पूरा कर सके। क्लियर दोस्तों, होता क्या है बैंकिंग सिस्टम में बहुत ही बिचौलिए घुस जाते हैं और वो कहते हैं कि हम तुम्हारा ये काम करवा देंगे, वो काम करवा देंगे। क्लियर दोस्तों, और ऐसा झूठा झूठ बोलकर वो क्या करते हैं दोस्तों, पैसों का हेराफेरी करते हैं। क्लियर है, तो उससे बचाने के लिए क्या किया, ये निरपेक्ष हो, किसी का पक्ष की जरूरत नहीं हो। ग्राहक पूछताछ और इस सेवा का लाभ उठाने के लिए internet banking, mobile banking, call centre, SMS, missed call सेवाओं और C N C A N D I app का प्रयोग कर सकते हैं। क्लियर दोस्तों, तो देखिए इसमें क्या है कि ग्राहक इस सेवा का कैसे कैसे उपयोग लाभ उठा सकते हैं। इंटरनेट बैंकिंग से, मोबाइल बैंकिंग से, कॉल सेंटर पे कॉल करके, एसएमएस भी कर सकते हैं, मिस्ड कॉल कर सकते हैं, और C A N D I app का, यानी ये केनरा बैंक का एक एप्लीकेशन है जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके भी इस बैंकिंग, इसका क्या बैंकिंग का फायदा उठा सकते हैं। क्लियर दोस्तों, यानी इसमें सीधी बैंक और ग्राहक के बीच में बात होगी या बैंक के एम्प्लॉय कह सकते हैं, बाकी बीच में आपको अन्य किसी व्यक्ति को साथ में लेना नहीं पड़ेगा। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। आगे अंतरराष्ट्रीय शांति दिवस आज मनाया जा रहा है। क्लियर दोस्तों, इंटरनेशनल जो है पीस डे 2020, 2020 दुनिया भर में जागरूकता फैलाने और शांति तथा सद्भाव का उपदेश देने के लिए अंतरराष्ट्रीय शांति दिवस या विश्व शांति दिवस प्रति वर्ष 21 सितंबर को मनाया जाता है। क्लियर दोस्तों, कितने तारीख को मनाया जाता है? 21 सितंबर। आपको याद रखना चाहिए, अगर पूछ ले आपसे 5 सितंबर को टीचर डे होता है और 31 सितंबर को क्या होता है? विश्व शांति दिवस। ये आपको पूछ सकता है दोस्तों दिवसों के रूप में। बताइए 21 सितंबर को क्या, कौन सा दिन मनाया जाता है? तो आप कहोगे 2000 सॉरी 21 सितंबर को क्या इंटरनेशनल शांति अंतरराष्ट्रीय शांति दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्लियर दोस्तों, आगे यह दिवस 1981 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा स्थापित किया गया। दोस्तों पूछ सकता है कि इसकी जो ये दिवस है इसकी शुरुआत कब से हुई, तो आपको जवाब देना है 1981 से 1981 से। क्लियर दोस्तों, इसे 2001 में अहिंसा तथा संघर्ष विराम के दौरान दौर के रूप में निर्दिष्ट किया गया। क्लियर दोस्तों, 2001 में क्या किया गया दोस्तों? अहिंसा तथा संघर्ष विराम के रूप में निर्दिष्ट किया गया। ठीक है, विषय 2020 का शेपिंग पीस टुगेदर। क्लियर दोस्तों, 2020 विषय में महामारी के सामने दया और करुणा, ये इसका क्या दोस्तों उद्देश्य है। क्या है दोस्तों उद्देश्य है। और आपको बता दूं दोस्तों, शांति में नोबेल पुरस्कार के लिए हाल ही में जो है अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, उनको नॉमिनेट किया गया, नॉमिनेट किया गया, यानी उनको दिया जाएगा। क्लियर दोस्तों, देखिए अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को ये क्या दिया जाएगा? शांति पुरस्कार दिया जाएगा नोबेल में जो मिलता है। ये भी आपको साथ साथ ध्यान रखना है। क्लियर है, और साथ में ध्यान रखना है कि बताइए अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कितने कब मनाया जाता है, तो आपका उत्तर क्या होगा? 21 सितंबर। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। <clears throat> अरुंधति रॉय, आपको देखा होगा अरुंधति रॉय के बारे में सुना होगा दोस्तों, जेएनयू में कई बार ये खड़ी थी और अभी सीए प्रोटेक्ट हुए तो उनमें अरुंधति रॉय को काफी चर्चा में पाया गया था और ये काफी सक्रिय रही थी ऐसे आंदोलनों में। <clears throat> और आपको बता दूं कि वर्तमान में भारत सरकार में जो है उनके तो खिलाफ इनकी विचारधारा रखती हैं ये, तो इनके बारे में क्या है, इन्होंने एक किताब लिखी है उसके बारे में बताया है। अरुंधति रॉय ने आजादी फ्रीडम फासिज्म फिक्शन लिखी है। क्लियर दोस्तों, ये एक लिबरल दोस्तों विचारधारा से, ये वामपंथी विचारधारा की है अरुंधति रॉय। क्लियर दोस्तों, अरुंधति रॉय ने आजादी फ्रीडम फासिज्म फिक्शन नामक पुस्तक लिखी है। दोस्तों ये एक ही पुस्तक के नाम है, आजादी कह लो, फ्रीडम कह लो, फासिज्म कह लो, फिक्शन कह लो। क्लियर है।
पुस्तक पेंगुइन बुक्स लिमिटेड द्वारा प्रकाशित की गई है। अब ये पुस्तक दोस्तों कौन से प्रकाशन से रिलीज हुई है? तो पेंग, पेंगुइन बुक्स लिमिटेड द्वारा ये क्या की है, इसका प्रकाशन की ज़िम्मेदारी ली है दोस्तों। क्लियर है, इसका जो प्रकाशक है वो है। लेखक ने अपनी पुस्तक के माध्यम से विशेष रूप से कोरोना वायरस महामारी के समय लोगों के बढ़ते सत्तावाद की दुनिया में आजादी के अर्थ पर विचार करने की चुनौती देता है। क्लियर दोस्तों, यानी कोरोना, आपको पता है जैसे दोस्तों कोरोना महामारी में लोग आर्थिक दृष्टि से कमजोर हो गए हैं और उनको क्या दोस्तों बहुत सारी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, तो उसके ऊपर उनकी जो चुनौती है, उनकी जो दुख पीड़ा है उसके ऊपर ये लिखी गई है। क्लियर दोस्तों, उन्हें अपने उपन्यास the God of small things के लिए दोस्तों पुरस्कार भी मिल चुका है। और आपको ध्यान होगा इन्होंने <clears throat> जब मोदी जी प्रधानमंत्री बने थे तो कुछ लोगों ने अवार्ड वापस किए थे, उसमें एक अरुंधति रॉय का नाम भी शामिल हो, होता है शायद। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। ये लिबरल विचारधारा यानी वामपंथी विचारधारा को रखती है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। बराक ओबामा का संस्मरण ए प्रोमिस लैंड जल्द विमोचन होगा। दोस्तों बराक ओबामा जो है दोस्तों ये बहुत ही फेमस शख्सियत रहे हैं, जैसे आपने पता होगा दो बार अमेरिका के राष्ट्रपति भी रह चुके हैं। ठीक है, और ये दोस्तों व्हाइट हाउस में जाने वाले पहले अश्वेत व्यक्ति थे दोस्तों, और अपनी प्रतिभा के ऊपर, प्रतिभा के लिए कारण ये व्हाइट हाउस में गए थे। ऐसा कहा जाता है कि व्हाइट हाउस में बराक ओबामा से पहले सभी श्वेत व्यक्ति यानी गोरे व्यक्ति ही क्या गए थे व्हाइट हाउस में, यानी राष्ट्रपति बने थे। ये प्रथम व्यक्ति थे जो काले थे जो अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे। और उसका व्हाइट हाउस नाम होने का रीजन भी एक यही है, उसका व्हाइट हाउस नाम इसलिए नहीं है कि वो सफेद है, उसका इसलिए है क्योंकि उसमें आज तक जो भी प्रधानमंत्री गया था बराक ओबामा से पहले वो सफेद यानी गोरा ही गया था, इसलिए उसको क्या कहा जाता है दोस्तों, व्हाइट हाउस कहा जाता है। क्लियर दोस्तों, तो देखिए चलते हैं इसके बारे में जानकारी लेते हैं पूरी। पूर्व अमेरिका के राष्ट्रपति बराक ओबामा का पहला रा-, राष्ट्रपति संस्मरण ए प्रोमिस लैंड नवंबर 2020 तक जारी होगा। क्लियर दोस्तों, कब तक जारी होगा? नवंबर। पुस्तक पेंगुइन रैंडम हाउस द्वारा प्रकाशित की जाएगी। दोस्तों देखिए अरुंधति रॉय की तो क्या है पेंगुइन लिमिटेड के द्वारा, तो इनकी पेंगुइन रैंडम हाउस के द्वारा प्रकाशित की जाएगी। और 17 नवंबर 2020 को क्या होगी, विमोचित होगी। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट तिथि है, बताइए हाल ही में बराक ओबामा ने कब अपनी पुस्तक का विमोचन किया, तो आपको याद होगा, याद रखना है 17 नवंबर 2020।
यह सात सौ अड़सठ पेज की किताब है जो 25 भाषाओं में उपलब्ध होगी। बिल्कुल दोस्तों, ये भी आपको याद रखना है कि इसे कितनी भाषाओं में विमोचित हो रही है, एक साथ 25 भाषाओं में। ठीक है, क्लियर दोस्तों। और ये जो पुस्तक है दोस्तों दो खंडों में मिलेगी, पहला खंड और दूसरा खंड। क्लियर है, दो खंडों में ये पुस्तक मिलेगी। आपको याद रखना है। पूछ लेता है अभी पूछ कि विमोचन में पूछ लेता है कि बताइए बराक ओबामा ने कौन सी पुस्तक का विमोचन किया, तो ऐसे सवालों का आपको जवाब देना जरूर है। और पूछ लेता है कि बताइए कितनी भाषाओं में ये विमोचित हुई, साथ साथ कितने वो कितने पेज की है, ऐसा तो नहीं पूछता कि पेज की है, पर कितनी भाषाओं में विमोचित हुई ये पूछ जरूर पूछ लेता है। इसका प्रकाशन जो है वो इम्पोर्टेंट है, पेंगुइन रैंडम हाउस प्रकाशन, ये आपको याद रखना। पूछ लेता है कि बताइए किस प्रकाशन के तहत किस प्रकाशन ने उनकी पुस्तक विमोचन हुई, किस प्रकाशन से, तो आपको यह जवाब देना पेंगुइन रैंडम हाउस। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। विश्व अल्जाइमर दिवस आज मनाया जा रहा है, यानी 21 सितंबर को। आज का मतलब 21 सितंबर की न्यूज है, तो 21 सितंबर को मनाया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, आपसे पूछ सकता है कि विश्व अल्जाइमर दिवस किस दिनांक को मनाया जाता है, तो आपका जवाब क्या होगा दोस्तों, 21 सितंबर को मनाया जाता है। क्लियर है। अल्जाइमर रोग और डिमेंशिया से संबंधित कलंक के बारे कलंक के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए विश्व अल्जाइमर दिवस प्रति वर्ष इक्कीस सितंबर को मनाया जाता है। क्लियर दोस्तों, तो आपको डेट याद रखनी, पूछ सकता है बताइए विश्व अल्जाइमर दिवस कब मनाया जाता है, इकतीस सितंबर को। ये पहली बार 2012 में मनाया गया, तो पहली बार 2012 में, अभी 2020 चल रही है, तो ये अपना पूरा आठवां अपना चल रहा है। ठीक है, आठवां जो है विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया जाएगा गया है ना। पूरा सितंबर महा अल्जाइमर मास के रूप में मनाया जाता है। हाँ, आपसे पूछ सकता है बताइए सितंबर महीना कौन से महीने के रूप में मनाया जाता है, तो आपका होगा अल्जाइमर माह। अल्जाइमर एक बढ़ती बीमारी है जो स्मृति तथा अन्य मानसिक कार्यों को बाधित करती है। अब पूछ सकता है अल्जाइमर किस बीमारी, साइंस में पूछ सकता है कि अल्जाइमर बीमारी के जो है वो दुष्प्रभाव क्या है, तो आपको बताना है कि ये सबसे पहले आपको इतना ध्यान रखना है कि मस्तिष्क के ऊपर अपना प्रभाव करती है, यानी ये स्मरण शक्ति को क्या कर देती है, खत्म कर देती है, आपकी याददाश्त को खत्म कर देती है। क्लियर दोस्तों, ये बहुत ही भयानक बीमारी है। क्लियर दोस्तों, अब <clears throat> आगे चलते हैं दोस्तों। अगला, आयुष मंत्रालय ने पोषण अभियान हेतु एम ओ डब्ल्यू सी डी के साथ एम ओ यू किया। आयुष मंत्रालय ने दोस्तों किसके साथ? M O W B C D के साथ क्या किया? एम ओ यू साइन किया। क्लियर दोस्तों? आयुष मंत्रालय ने नई दिल्ली ने पोषण अभियान के एक भाग के रूप में कुपोषण को नियंत्रण करने हेतु महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के साथ एम ओ यू हस्ताक्षर किया। आयुष मंत्रालय ने दोस्तों किसके साथ हस्ताक्षर एमओयू साइन, साइन किया? तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के साथ। क्यों किया दोस्तों? कुपोषण से लड़ने के लिए। तो पूछ सकता है वर्तमान में बताइए आयुष मंत्रालय ने किसके साथ एमओयू साइन किया? तो पूछ, आपको जवाब देना महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। एमओयू भारत में कुपोषण को नियंत्रण करने हेतु अपनाए जा रहे समय परीक्षण और वैज्ञानिकों के रूप में से सिद्ध आयुष आयुष आधारित समाधानों कई सुविधा प्रदान करेगा। क्लियर दोस्तों? यानी दोस्तों जो भी इसमें रिसर्च वगैरह जो भी होंगे या फिर जो भी होगा, इसमें आयुष मंत्रालय अपना क्या करेगा? सहयोग करेगा दोस्तों। क्लियर है? एमओयू पोषण रोकने के लिए आयुर्वेदिक रोग और अन्य आयुष प्रणाली सिद्धांतों प्रथाओं पर भी ध्यान रखेगा। क्लियर दोस्तों? <clears throat> तो पूछ सकता है, बताइए आयुष मंत्रालय ने किसके साथ साइन किया? तो एमओयू तो आपको बताना है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय और कुपोषण से लड़ने के लिए क्या किया है? शुरू किया यानी कुपोषण को नियंत्रित कर सके इसलिए किया है। आगे चलते हैं दोस्तों। के बी जी बी ने विकास लघु स्वर्ण नामक विशेष गोल्ड स्कीम स्कीम शुरू की है। के बी जी बी का फुल फॉर्म है दोस्तों, कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक। दोस्तों, कर्नाटक ग्रामीण विकास बैंक ने क्या किया है? विकास लघु सुवर्ण नामक विशेष गोल्ड लोन की क्या की है? शुरुआत की है। कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक के बी जी बी ने विकास लघु सुवर्ण नामक विशेष गोल्ड लोन स्कीम शुरू की है। ग्राहकों को सस्ती कीमत पर आसान और किफायती ऋण प्रदान करने के लिए इसे 25% की निम्न ब्याज दर पर पेश किया जाएगा। क्लियर दोस्तों? इसके तहत ग्राहक अपने सोने का 80% बाजार मूल्य मिलेगा, जो अधिकतम बत्तीस सौ रुपये प्रति ग्राम के अधीन है। क्लियर दोस्तों? यानी इसमें क्या होगा, जैसे दोस्तों आप 100 किलो सोना ले गए तो आपको 80 किलो सोने का पैसा मिल जाएगा, 20 किलो सोने का पैसा आप कंपनी अपने पास रख लेगी। क्लियर है दोस्तों? जब आप भरोगे, पूरा लोन भर दोगे तो आपको सोना पूरा वापस मिल जाएगा 100 के 100 किलो।
और दोस्तों इसमें क्या है कि इसकी जो कीमत है वो अधिकतम रखी गई है। जैसे कीमत कितने कैरेट कितने कैरेट गोल्ड है, चौबीस भी होता है, बाईस भी होता है, बीस है, तो मैक्सिमम जो चौबीस कैरेट गोल्ड है उसकी बत्तीस सौ रुपये प्रति ग्राम होगी। क्लियर है दोस्तों? यानी दस ग्राम अगर आप सोना लेंगे तो आपको बत्तीस हजार का लोन मिल सकता है अगर आपका प्योर सोना, अच्छा सोना है तो। क्लियर दोस्तों? और अधिकतम राशि पंद्रह लाख रुपए छह महीने में दे। क्लियर दोस्तों? यानी इसकी अधिकतम जो है वो ये पंद्रह लाख रुपए ही का लोन देगी, इससे ज्यादा लोन नहीं देगी, ये इसकी बंदिश है। क्लियर दोस्तों? तो पूछ सकता है कि बताइए कर्नाटक विकास विकास ग्रामीण बैंक ने हाल ही में कौन सी योजना शुरुआत की है? तो विकास लघु सुवर्ण नामक विशेष गोल्ड लोन का क्या किया है, शुरू किया है। क्लियर दोस्तों? आगे चलते हैं। विश्व बैंक ने भारत को ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 में 116वें स्थान पर रख दिया है। क्लियर दोस्तों? विश्व बैंक ने भारत को ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 में एक सौ सोलहवें स्थान पर रखा है। यानी आगे देखते हैं इसके बारे में विस्तृत जानकारी। विश्व बैंक ने मानव पूंजी के आधार पर एक सौ चौहत्तर देशों को रैंक देते हुए वार्षिक ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 जारी किया। क्या किया दोस्तों? एक सौ चौहत्तर देशों में भारत का एक सौ सोलहवां स्थान है। तो पूछ सकता है कि जो विश्व बैंक ने हाल ही में ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स है उसमें भारत का स्थान, तो आपका जवाब होगा 116। पूछ सकता है उसमें कितने देशों को शामिल किया, तो एक सौ चौहत्तर देशों को शामिल किया है। ठीक है, भारत को विश्व बैंक के ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 में 50 स्कोर सहित 116 स्थान पर रखा गया है। क्लियर दोस्तों? सिंगापुर को 89 स्कोर सही सूचकांक शीर्ष पर है रखा गया है। इसके बाद हांगकांग, चीन और जापान है। क्लियर दोस्तों? तो सबसे प्रथम में कौन है दोस्तों? सिंगापुर, उसके बाद चीन है, हांगकांग। क्लियर दोस्तों? ये हांगकांग दोस्तों चीन का एक हिस्सा जो आजादी की मांग करता है। क्लियर है? और भारत उसका समर्थन भी करता है कि भाई आजाद किया जाए, लोगों के ऊपर गलत जुर्म नहीं किए जाए। चीन की सरकार आपको जानते ही है, वहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी है, वहाँ चुनाव वगैरह लोकतंत्र वगैरह कुछ होता नहीं है, इसलिए हांगकांग के लोग अपनी आज़ादी चाहते हैं और उनको मिलनी भी चाहिए। मैं यही कह, मैं भी यही चाहता हूँ। और तीसरे नंबर पर किसका है? जापान का है। तो आपको याद रखना है, शीर्ष पर सिंगापुर, उसके बाद हांगकांग और फोर्थ पर क्या है? जापान। क्लियर दोस्तों? आगे अगला चलते हैं। दिल्ली मेट्रो ने स्वदेशी signalling technology system I A T S launch की। क्लियर दोस्तों? यानी इंडियन स्वदेशी signalling technology system I A T S launch किया किसने? दिल्ली मेट्रो ने। बहुत अच्छी बात है दोस्तों, जितना हमारे देश में स्वदेशी होगा उतना ही हम आगे जीडीपी को बढ़ा पाएंगे, हमारे रोजगार को बढ़ा पाएंगे। क्लियर है?
दिल्ली मेट्रो रेलवे कॉरपोरेशन ने स्वदेशी निर्मित communication based train train control आधारित सिग्नलिंग टेक्नोलॉजी आई ए टी एस विकसित की। I A T S automatic train supervision है दोस्तों। आपको पता होगा दोस्तों, ट्रेन को जो भी चलाते हैं कंट्रोल रूम से चलती है, कंट्रोल रूम से दिशा निर्देश मिलते हैं। क्लियर है? तो ये बहुत ही आपको मैं बता दूं कि कभी भी ट्रेन को ड्राइवर का पूरी तरह नहीं चलाता, पूरी तरह कंट्रोल ड्राइवर के हाथ में नहीं रहता। कंट्रोल रूम में है जो बैठते हैं व्यक्ति, उनके हाथ में भी इसका पावर रहता है। ट्रेन कहाँ रोकनी है, कितनी स्पीड से चलानी है, कहाँ ट्रैक बदलना है, ये सारा कंट्रोल रूम से ही निर्दिष्ट होता है। कंट्रोल रूम को ज़्यादा पता रहता है ड्राइवर को। जबकि आपको पता होगा सर्दियों में तो <clears throat> धुंध कोहरा छाई होती है, उसमें भी ट्रेन चलती है, तो वो के दोस्तों कंट्रोल रूम से ही ट्रेनें चलती हैं। क्लियर है? I A T S automatic train supervision Indian metro की बाहरी विक्रेता <clears throat> से क्रय विक्रय की निर्भरता को कम करेगा और विभिन्न आप, आपूर्तिकर्ताओं के विभिन्न स्तर पर प्रौद्योगिक प्रौद्योगिकी train control and signalling system के साथ काम कर सकता है। ठीक है दोस्तों, इसका पहला उपयोग होगा रिठाला से शहीद स्थल तक। क्लियर दोस्तों, इसका पहला उपयोग कहां से होगा? रिठाला से शहीद स्थल तक इसका पहला उपयोग होगा। पूछ सकता है कि बताइए स्वदेशी सिग्नलिंग टेक्नोलॉजी का पहला उपयोग कहाँ होगा, तो आपका उपयोग क्या होगा? रिठाला से शहीद स्थल आपका आंसर होगा। क्लियर दोस्तों। मार्गरेट एटवुड ने 2020 डेटन लिटरेरी पीस प्राइज जीता। क्लियर दोस्तों, कनाडाई लेखिका मार्गरेट एटवुड ने 2020 डेटन लिटरेरी पीस प्राइज का आजीवन उपलब्धि पुरस्कार जीता। क्लियर दोस्तों, तो आपको याद पूछ सकता है एग्जाम में, बताइए हाल ही में डेटन लिटरेरी पीस पुरस्कार किसने जीता, तो आपका उत्तर होगा मार्गरेट एटवुड ने। दोस्तों ये उपलब्धि पूरी जीवन के लिए मिलती है। यह पुरस्कार शांति, सामाजिक न्याय और वैश्विक समझ को बढ़ावा देने में साहित्य की शक्ति की सराहना के लिए दिया जाता है। यह संयुक्त राज्य की साहित्यिक पुरस्कार है। पुरस्कार राशि इसमें मिलते हैं दोस्तों दस हजार डॉलर। कितने? दस हजार डॉलर। अब ये कौन से उपन्यास के लिए मिला है ये भी देख लो। The head Handmaid's Tale के लिए ये पुरस्कार दिया गया है इनको। क्लियर दोस्तों,
तो आपसे पूछ सकता है, बताइए किसको पुरस्कार मिला है? डेंटन लिटरेरी तो पीस पुरस्कार तो आप जवाब देंगे मार्केट एंड एटवुड। क्लियर दोस्तों? और इसकी अगर पूछ ले कितनी जो राशि कितनी मिलती है, दस हजार डॉलर। और उपन्यास पूछ ले तो the Handmaid's Tale, Handmaid's Tale. Clear है? आगे आगे चलते हैं दोस्तों, अगले H H D F C bank 2020 brands Z valuable Indian brands ranking में शीर्ष पर है। दोस्तों बिल्कुल ये एच डी एफ सी के लिए बहुत ही अच्छी बात है। तो आपको पूछ सकता है कि बताइए वर्तमान में ब्रांड्स वैल्यूएबल इंडियन ब्रांड्स में सीट्स रेटिंग पर कौन सी बैंकिंग आई है बैंक, तो आपका उत्तर क्या होगा? एच डी एफ सी। और दोस्तों H D F C bank लगातार सातवें वर्ष, दोस्तों ये भी आपको याद में रखना है कि सात वर्ष से लगातार शीर्ष पर है। Top seventy five most valuable Indian brands 2020 में शीर्ष में रहा। दोस्तों इसमें पचहत्तर एजेंसियों को सम्मिलित किया गया है जिनके ऊपर रिसर्च की है और जिनमें H D F C bank क्या है, शीर्ष पर रहा है। दोस्तों इसकी कुल ब्रांड वैल्यू, दोस्तों इसकी कुल ब्रांड वैल्यू कितनी है दोस्तों? दो मिलियन डॉलर से अधिक है। क्लियर दोस्तों, कितनी है? दो मिलियन डॉलर से अधिक है। क्लियर। आगे इसे 2020 brands G Z T M top most valuable global brands report में फिफ्टी फिफ्टी नाइनवे स्थान पर रखा गया है। कौन से स्थान पर रखा गया दोस्तों? फिफ्टी नाइनवे स्थान पर रखा गया है। क्लियर है। एल आई सी दूसरे स्थान पर है, इसके बाद टाटा कंसल्टिंग सर्विसेज है। ठीक है, एयरटेल और एशियन पेंट्स हैं। क्लियर दोस्तों, क्या है इस एयरटेल और एशियन पेंट्स भी इसमें क्या है, शामिल है। क्लियर दोस्तों, तो आगे <clears throat> आगे चलते हैं दोस्तों, अगला। तो हाँ, यहाँ से जो सवाल बनते हैं उनकी बात कर सकते हैं कि बताइए इसमें कितने जो है उन्होंने भाग लिया, तो आपका आंसर होगा सेवेंटी फाइव। इसमें पूछ सकता है कि दूसरे स्थान पर कौन है, एल आई सी, और तीसरे स्थान पर क्या है, टाटा काउंसलिंग सर्विसेज तीसरे स्थान पर है। क्लियर है। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला। एच ओ सी एल को बी आई एस प्रमाण पत्र दिया गया। दोस्तों हिंदुस्तान ऑर्गेनाइजेशन केमिकल्स लिमिटेड जो है उसकी शॉर्ट फॉर्म क्या है दोस्तों? एच ओ सी एल। ठीक है, हिंदुस्तान ऑर्गेनाइ ऑर्गेनिक केमिकल्स लिमिटेड। क्लियर है? Hindustan organic chemical limited H O H O C L को अपने उत्पाद को निरंतर गुणवत्ता में, गुणवत्ता बेहतर बनाने के कारण अपने सभी उत्पादों के लिए भारत भारतीय मानक ब्यूरो बी I S का प्रमाणन दिया गया। दोस्तों, आपको पूछ सकता है बी I S की फुल फॉर्म क्या है, तो भारतीय मानक ब्यूरो, और एच ओ सी एल की फुल फॉर्म पूछे तो Hindustan organic chemicals limited. Clear दोस्तों? एच ओ सी एल 1960 में स्थापना के बाद रसायन निर्माण में अंग्रेजी कंपनी सरकार की मेक इन इंडिया पहल का समर्थन और कार्यान्वयन कर रही है। क्लियर दोस्तों? क्या है, कौन सी, इसका आप पूछ सकता है कि एच ओ सी एल कौन सी उसका पहल का समर्थन करती है, तो मेक इन इंडिया। क्लियर दोस्तों? और आपने अभी सुना होगा कि नरेंद्र मोदी जी ने कौन सी पहल चलाई थी, मेड इन इंडिया। क्लियर है? दोनों का मतलब एक ही है दोस्तों, यानी भारत में बनी हुई चीजें, भारत में ज्यादा से ज्यादा चीजों का उत्पादन हो। क्लियर है? यह दवाओं, रंजक पेंट्स, पेंट्स, कीटनाशक और वस्त्र जैसे महत्वपूर्ण उद्योग, <clears throat> महत्वपूर्ण उद्योगों के लिए आवश्यक बुनियादी कार्बनिक रसायन का क्या करती है दोस्तों, उत्पादन <clears throat> करती है। क्लियर है? आपने, अगर आप कृषि क्षेत्र से जुड़े होंगे तो आपने देखा होगा एच ओ सी एल के आपने कई बार कीटनाशक भी खरीदे होंगे। क्लियर दोस्तों? पूछ सकता है कि इसकी स्थापना कब हुई, 1960 में। ये कौन सी पहल का समर्थन करती है, मेक इन इंडिया का। और अगर एच ओ सी एल की फुल फॉर्म पूछे तो हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल्स लिमिटेड, और भारतीय मानक ब्यूरो किसकी है, बी आई एस की। तो इसमें यही महत्वपूर्ण चार प्रश्न है जो आपसे पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, आपको याद रखने हैं। क्लियर दोस्तों? आगे चलते हैं। आगे हमारा सब क्या है, रविंद्र संगीत के प्रतिपादक पूर्वा, पूर्वा दाम का कोलकाता में निधन। दोस्तों पूर्वा दाम जी हैं, ये बहुत ही बड़ी संगीत प्रतिपादक मानी जाती हैं। <clears throat> रब, इनके बारे में हम जानकारी लेते हैं। हाल ही में इनका निधन हुआ है। रवे-, रविंद्र संगीत के अनुभवी प्रतिपादक पूर्णिमा दाम 85 वर्ष की, ये दक्षिण कोलकाता में निज निवास में हृदय गति रुकने के कारण मौत हुई। दोस्तों इनकी मौत हार्ट अटैक से हुई। ये पूछ सकता है कि बताइए हाल ही में पूर्वाधाम जी का निधन कहाँ हुआ, तो कोलकाता में। और ये क्या थी दोस्तों, रम, इन, इनके बारे में, तो ये रविंद्र संगीत की प्रतिपादक थी। वह 1980 के दौरान अपने गीतों जैसे मोधर तोमर शेष, जे ना पई प्रोहर होले शेष, भुवन जुरे रोइलो लिंग आनंदो अवशेष, अमी फिरवो ना रे के लिए जानी जाती थी। दोस्तों ये सारे जो हैं ये बांग्ला भाषा के गीत हैं। आपको पूछ सकता है कि बताइए इन्हों को कौन कौन से गीत इन्होंने लिखे, तो ये इनके प्रसिद्ध गीत हैं, तो हमेशा दोस्तों प्रसिद्ध की ही पूछे जाते हैं, तो आपको ये याद रखने हैं। उन्होंने 2013 में पश्चिमी बंगाल द्वारा संगीत सम्मान से नवाजा गया है। अब दोस्तों पूछ सकता है कि उन्हें कौन सा सम्मान मिला, और तो आपको बताना होगा दोस्तों पश्चिमी बंगाल सरकार से संगीत सम्मान, पश्चिमी बंगाल सरकार ने संगीत सम्मान से उन्हें नवाजा था कब? 2013 में। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला है आईटीएफ ने फेड कप नाम बदलकर बिली जीन किंग कप किया। दोस्तों ये बिल्कुल नाम बदला है और अब वर्तमान में तो योगी जी भी खूब नाम बदल रहे हैं भैया, तो आपको याद रखना है पूरा। क्या याद रखना है, आईटीएफ ने क्या किया है, फेड कप का नाम बदल के क्या कर दिया दोस्तों, बिली जीन किंग कप कर दिया है। तो पूछ सकता है कि फेड कप का वर्तमान में बदलकर नाम क्या किया है, बिली जीन किंग कप। वो ये भी पूछ सकता है दोस्तों कि बताइए बिली जीन किंग किस कप किस का नाम बदलकर रखा गया है, तो आपको याद जवाब देना होगा फेड कप। <clears throat> क्लियर दोस्तों। इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन, ये आईटीएफ की फुल फॉर्म है दोस्तों। इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन ने वार्षिक महिला टेनिस टीम प्रतियोगिता फेड कप का नाम बदलकर बिली जीन किंग कप कर दिया दोस्तों। क्लियर है। आपसे कैसे भी सवाल पूछे तो आपको जवाब देके आना है कि Billie Jean cup King cup किसका नाम बदला है, फेड कप का। फेड कप का बदल के नाम क्या किया है, Billie Jean King cup. Clear दोस्तों। बिली जीन किंग कप महिला टेनिस के प्रवर्तक थी, जिन्होंने अमेरिका की आईटीएफ के प्रथम प्रतियोगिता जीतने के लिए मदद की। बिली जीन किंग कप प्रतिस्पर्धा करने वाले देशों की संख्या के मामले में दुनिया में सबसे बड़ी वार्षिक महिला अंतर्राष्ट्रीय टीम खेल प्रतियोगिता है। क्लियर दोस्तों। इसमें से दो तीन ही क्वेश्चन बनते हैं, एक तो आईटीएफ की फुल फॉर्म बनती है, एक फेड कप का नाम बदल कर और एक बिली जीन किंग। तो वो दोनों तरीके से पूछे, आपको जवाब देके आना है, कैसे भी पूछ ले। क्लियर दोस्तों। आगे चलते हैं अगला। देखिए दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 20 अक्टूबर को B I A B H A B summit उद्घाटन किया। अब इसका फुल फॉर्म देख लो दोस्तों क्या है, वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक समिट, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 2 अक्टूबर 2020, 2 अक्टूबर 2020 आपको पता होगा 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई जाती है, को महीने भर चलने वाले वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक summit B I B A B H A V का उद्घाटन करेंगे। क्लियर है। ये समिट जो है दोस्तों सुप्रभाषित उद्देश्यों के लिए समस्या समाधान दृष्टिकोण, विचारधारा, विचार प्रक्रियाओं, कार्य प्रणाली और आर एन डी संस्कृति पर विचार विमर्श को सक्षम बनाने हेतु भारत के सभी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और अकादमिक संगठनों, अनुसंधानों क्षेत्रों को संयुक्त पहले। क्लियर दोस्तों, तो इसके ये उद्देश्य हैं कि उद्देश्य क्या है इसके, तो उद्देश्य आपको ये दिए गए, इसके उद्देश्य ही याद रखने। क्लियर दोस्तों, और इसकी जो दोस्तों मोटो लाइन है वो क्या है, सुधाही बुद्धि क्लंग कामधेनु। क्लियर दोस्तों, <clears throat> सुधाही बुद्धि क्लिम किल काम धेनु। ठीक है दोस्तों, ये इसका क्या है मोटो या कह सकते हैं इसकी जो है लाइन वो है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। अगला है Tamil Nadu A I blockchain cyber security policy launch करेगा। क्लियर दोस्तों, तो पूछ सकता है कि तमिलनाडु वर्तमान में कौन सी क्या लॉन्च करने जा रहा है, कौन सी साइबर सिक्योरिटी, तो आपको उसका जवाब देना होगा ब्लॉकचेन साइबर सिक्योरिटी लॉन्च करेगा। क्लियर दोस्तों, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एडापड़ी के केल पलानीस्वामी ने connect 2020 Tamil Nadu cyber security policy 2020, Tamil Nadu blockchain policy 2020 और एथिकल्स ऑप्टिकल्स इंटेलिजेंस पॉलिसी 2020 शुरू की। तो वो पूछ सकता है बताइए कौन कौन सी पॉलिसी शुरू की है, तो आपको जवाब दे के आने क्या दोस्तों, <clears throat> क्या देने आने, तमिलनाडु साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी 2020, तमिलनाडु ब्लॉकचेन पॉलिसी 2020, एथिकल ऑप्टिकल्स इंटेलिजेंस पॉलिसी 2020। क्लियर दोस्तों, और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों अगर पूछ ले तो एडापड्डी के पलानी स्वामी। क्लियर है दोस्तों, एडापड्डी के पलानी स्वामी। क्लियर दोस्तों, इसके बाद तमिलनाडु आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन और साइबर सिक्योरिटी पर पॉलिसी लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, साइबर सिक्योरिटी पर लॉन्च जो है पॉलिसी लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया तमिलनाडु। पूछ सकता है बताइए साइबर सिक्योरिटी पर पहला जो पॉलिसी लॉन्च किस राज्य ने की, तो आपका जवाब होगा दोस्तों तमिलनाडु। क्लियर है। इस पॉलिसी के कार्यान्वयन हेतु स्टेट फैमिली डेटाबेस को ध्यान में रखा जाएगा। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। अगला, अगला कह रहा है दोस्तों I N S Virat ने भारतीय नौसेना का अंतिम सफर तय किया। क्लियर दोस्तों, I N S Virat ने जो उसको अब क्या किया है, रिटायर्ड कर दिया गया है, तो उसने भारतीय नौसेना का क्या किया दोस्तों, अंतिम सफर तय किया है। क्लियर दोस्तों, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। तो पूछ सकता है दोस्तों बताइए हाल ही में किस नौसेना जो है उसको जहाज को हटाया गया, तो आपका आंसर क्या होगा, I N S Virat. Clear है। दुनिया के सबसे लंबी सेवा तक एयरक्राफ्ट कैरियर I N S Virat को मुंबई से गुजरात के अलंग तक अपनी अंतिम यात्रा शुरू की। इसे स्क्रैप रूप में बेचा जाएगा। क्लियर दोस्तों, यानी इसे स्क्रैच रूप में क्या, स्क्रैप रूप में क्या करेगा जाएगा, बेचा जाएगा। इसे उन्नीस सौ उनसठ, नाइनटीन फिफ्टी नाइन में एच एम एस के रूप में रॉयल नेवी में शामिल किया गया था और उन्नीस सौ बयासी में फॉकलैंड युद्ध के दौरान ब्रिटिश सेना का प्रमुख हिस्सा था दोस्तों। तो इस ये ब्रिटिश सेना का भी प्रमुख हिस्सा रह चुका है दोस्तों। 1982 में कौन से युद्ध में, फॉकलैंड युद्ध के दौरान रहा है दोस्तों। क्लियर है। यह उन्नीस सौ सत्तासी में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया और एटीन उन, 1989 में श्रीलंका शांति अभियान के दौरान ऑपरेशन जुपिटर और ऑपरेशन पराक्रम में महत्वपूर्ण भूमिका। दोस्तों ये भी पूछा जा सकता है, बताइए इसकी कौन-कौन सी भूमिका है। तो आपको पता होगा, एक तो 1982 में फॉकलैंड युद्ध में इसने ब्रिटिश सेना का प्रमुख हिस्सा, एक एटीन, 1987 में भारतीय नौसेना में जब इसको शामिल किया, उसके बाद 1989 में अमेरिका में शांति अभियान के दौरान ऑपरेशन जुपिटर और ऑपरेशन पराक्रम में इसकी क्या रही दोस्तों, महत्वपूर्ण भूमिका, यानी यहाँ से <clears throat> सामग्री ले जाने में ये बहुत ही इसने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। लेकिन अभी इसको क्या किया जा रहा है दोस्तों, रिटायर्ड किया जा रहा है। क्लियर है। आगे चलते हैं दोस्तों। भारत का पहला C R S P R COVID nineteen test Bharat में उपयोग हेतु मंजूर हुआ। क्लियर है। Drug control general of India D C G I ने सी एस I R और I G I B institute of genomics and integrative biology F E L U D A द्वारा संचालित Tata C R I S P R test वाणिज्यिक शुरुआत को मंजूरी दे दी है। दोस्तों क्लियर है।
दे, देखिए दोस्तों, अभी क्या है, कोविड नाइन्टीन के टेस्ट को मंजूरी दी है, स्वदेशी टेस्ट को। बाकी इतना अभी खुश होने की जरूरत नहीं है। वैक्सीन अभी इसकी हाल ही में भारत में बनी नहीं है, लेकिन उम्मीद करते हैं जल्दी बन जाए, जिससे सभी को एक तसल्ली मिले कि चलो वैक्सीन है, कल को कुछ हो गया। आज वैक्सीन नहीं होने के कारण आधा तो लोगों में डर है। C R I S P R test SARS COVID nine CoV two second virus का पता लगाने के लिए एक स्वदेश विकसित अत्याधुनिक जीनोम एडिटिंग टेक्नोलॉजी का उपयोग करता है। ये कोविड नाइन्टीन का सफलतापूर्वक पता लगाने के लिए विशेष अनुकूलित गैस नाइन प्रोटीन प्रसारित करने वाला है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं। M O E F C C के ने बीच बीचों के लिए भारत का अपना eco label B E M S launch किया। क्लियर दोस्तों, पर्यावरण वन एवं वन पर्यावरण वन जल वायु पर्यावरण सॉरी पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने हाल ही में ब्लू फ्लैग बीच से सम्मानित आठ बीचों पर अरे I hashtag I A M saving my beach ध्वज फहराकर भारत का पहल अपना eco label B E A M S जारी किया। B E A M S जिसका पूरा नाम beach environment and aesthetic management service है, तटीय क्षेत्रों में साधारण विकास और I C Z M integrated coastal zone management के तहत ब्लू फ्लैग टैग प्राप्त करने के लिए किया गया है। क्लियर दोस्तों, आगे चलते हैं दोस्तों। तमिल निर्देशक बाबू सीवन का चेन्नई में निधन। देखिए दोस्तों, ये हस्ती है, उनका निधन हो गया है और ये बहुत ही क्या बोलते हैं बड़े निर्देशक थे तमिल फिल्मों के। तमिल फिल्म निर्माता बाबू सीवन चौवन वर्षीय चेन्नई में राजीव गांधी अस्पताल में कई अंग विफल होने के कारण इनका क्या हो गया, निधन हो गया। इनको दोस्तों पैरालिसिस हो कह सकते हैं, इनको पैरालिसिस हो गया और अंगों ने काम करना बंद कर दिया। उन्होंने निर्देशक धरणी के सहायक के रूप में अपने कैरियर की शुरुआत की और 2009 में विजय और अनुष्का शेट्टी अभिनीत फिल्म बेतई करण से निर्देशन की शुरुआत की। यानी दोस्तों अभी 2009 में इन्होंने अपना जो है कैरियर को पूर्ण रूपेण का शुरुआत की थी और अभी 2020 में 11 वर्ष बाद इनकी क्या हो गई मृत्यु। लेकिन इन्होंने दोस्तों क्या किया, उससे पहले <clears throat> इन्होंने अपना जो है धरणी के सहायक रूप में क्या किया, कैरियर की शुरुआत कर ली थी। उनके असिस्टेंट डायरेक्टर के रूप में उन्होंने क्या किया था दोस्तों, कार्य धरणी के रूप में, असिस्टेंट के रूप में कार्य धरणी जी जो थे। बाद में दैनिक कार्यक्रम रसाथी का निर्देशन भी कर रहे थे। क्लियर दोस्तों, यानी एक टीवी सीरियल है उन, उसका भी क्या कर रहे थे दोस्तों, उसको भी डायरेक्ट कर रहे थे। <clears throat> पूछ सकता है कि बताइए हाल ही में तमिल निर्देशक बाबू सीवन का निधन कहाँ हुआ? तो दोस्तों चेन्नई में। मृत्यु का कारण दोस्तों पैरालिसिस कह सकते हैं, यानी इसके शरीर <clears throat> क्या किया इन्होंने, शरीर के अंगों ने काम करना बंद कर दिया। और इन्होंने 2009 में क्या की दोस्तों, डायरेक्टर के करियर की शुरुआत। इन्होंने दोस्तों असिस्टेंट डायरेक्टर के रूप में किसके यहाँ काम किया, धरणी जी के रूप में, धरणी जी के यहाँ इन्होंने अपना कार्य की किया था। क्लियर दोस्तों, तो दोस्तों इस Current Affair की CLASS में आपके लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगली बेस्ट CLASS के साथ आपको। तो दोस्तों मेरा आपसे सभी से एक निवेदन है कि मैं चैनल अभी नया शुरू किया है, लेकिन चैनल को आगे आप ही बढ़ा सकते हो, जिससे हम आपके लिए और अध्यापक रख सकें और अच्छी CLASS दे सकें, इससे भी बेटर CLASS आपके लिए दे सकें। अभी क्या थोड़ा सा कहते हैं ना कि संसाधनों का अभाव है, लेकिन फिर भी हम आपके लिए कार्य कर रहे हैं, आपकी सेवा में लगे हुए हैं, जिससे आपके एग्जाम अभी जैसे RAILWAY का आने वाला है, RAILWAY की डेट अनाउंस हो गई है, तो ऐसे कई एग्जाम राजस्थान पुलिस की भी डेट अनाउंस हो गई है, ऐसे कई एग्जाम हैं, दिल्ली पुलिस की वैकेंसी आ चुकी है, तो उनके लिए हम आपके लिए दोस्तों अच्छी उपलब्ध करा सकें। इसलिए चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को बोलें दोस्तों वीडियो देखें और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और कमेंट ज़रूर करें दोस्तों। क्लियर है, कमेंट्स में अगर आप कोई सुझाव देना चाहें तो वो हमें अवश्य प्रदान करें, जिससे हम आपके सुझाव के लिए के ऊपर कार्य कर सकें और, और बेहतर बना सकें दोस्तों। अभी दोस्तों आपको पता है कि सीमित और संसाधनों की अभाव होने के कारण हम दोस्तों इतना ही कर पा रहे हैं, लेकिन आगे आपका साथ रहा तो दोस्तों और भी अच्छा करेंगे और पूर्ण फैकल्टी हम इसमें उतार देंगे और सभी कोर्स आपको यूट्यूब पर फ्री दिए जाएंगे। क्लियर दोस्तों, तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।